आज की जो मारी क्लास रहने वाली है B.E.S.C. 132 Education फिक यानि सिच्छा जो आपका सब्जेक्ट रहेगा इसका B.E.S.C. 132 B.E.G. First Year में आपका बुक का नाम रहेगा सिच्छा का सुरूप और परबंधन इसकी हम लोग क्लास करने जा रहे हैं जिसमें मैं एक ही क्लास में आप सबको पूरी बुक पढ़ाने वाला हूँ अगर मैं बात कूँ तो इसमें लगभग 16 चेप्टर हैं तो मैं आप सबको चेप्टर नमबर 1 से ले करके और चेप्टर नमबर 16 तक मैं पूरी किताब पढ़ाऊंगा सिरफ एक ही क्लास में जो कि आपके आने वाली एक्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपोर्टन्ट होने वाला है अगर आप इस पूरी क्लास को देख लेते हैं तो जरूर कह सकता हूँ एक्जाम आपका बिल्कुल आसानी से निकल जागा जो जो मैं चीजे बताऊंगा उनको ध्यान से सुनिएगा और इस एक ही क्लास में हम लोग पूरे चप्टर को पढ़ेंगे ठीक है तो चलिए हम लोग इस क्लास को सुरू करते हैं और एक एक चप्टर करके मैं आपको सारा बताता है चप्टर क्या है चप्टर नमर फस्ट क्या है सिच्छा के लिए संविधानिक प्राउधान इसका मतलब होता है कि सिच्छा को ले करके हमारा जो संविधान है जो भारत का संविधान है उसमें क्या-क्या प्रावधान किये गए हैं खास तोर से सिक्षा को लेकर के क्या बात दी गई हमारे देश के सम्मिधान में कंसिट्यूशन में तो सबसे पहले हम लोग बात परेंगे सम्मिधान की प्रस्तावना क्या है समिधान की प्रस्तावना खास तोर से अगर मैं इंपोर्टेंट की बात कूं मौलिक अधिकार और सिक्षा अल्प सेंख्यों के लिए सांस्कृतिक और सैच्छी अधिकार क्या है राज के नीती निर्सर सिधांच में सिच्छा का क्या क्या प्रावधान किया गया है और एक मौलिक अधिकार के रूप में सिच्छा में क्या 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 बाती कही गई है ये सारे क्या हैं हमारे लिए important questions रहने वाले हैं तो इसको चली हम लोग देख लेते हैं ठीक है एक एक को देख लेते हैं देखो अगर मैं सम्मिधान की प्रस्तावना की बात गूंद तो आप सबको पताओगा सम्मिधान की प्रस्तावना में यह लिखा कि हम भारत के लोग भा सम्मिधान की प्रस्तावना में इस बात को लिखा गया देखो अगर मैं भारती सम्मिधान की प्रस्तावना की बात करूं तो भारती सम्मिधान की प्रस्तावना स्वतंतर भारत की आत्मा है क्या बोला जाता भाई भारती सम्मिधान की प्रस्तावना है उसको स्वतंतर भार यदि आप प्रस्तावना को पढ़ते हैं तो आपको विसलेशन करना का परियास करना होगा। बाते कह सकते हैं कि हमारे संविधान में संविधान की प्रस्तान है जिसको हम लोग उद्देशी का बोलते हैं उसमें लिखा गया है। महिलाएं हैं सभी लोगों ने बढ़ चड़ करके भाग लिया और जब हमारा देश आजाद होता है तो भारतिय संविधान में भी अगर आप देखोगे तो सभी की समानता की बात की गई है। क्योंकि आजादी की लड़ाई में भी सभी लोगों ने बढ़ चड़ करके भाग लिया था है। इस वजे सम लोग कह सकते हैं कि भारतिय संविधान में अगर आप देखोगे तो खास तोर से समानता की बाती की गई है। अगर आप भारतिय संविधान में समानता की बात की गई है। इसी को हम लोग बोलते हैं राजनेतिक समानता अगर आप देखेंगे तो भारतिय संविधान में हर व्यक्ति को मौलिक अधिकार भी दिये गए हैं। हम कोई पार्टी बना सकते हैं, कोई दल बना सकते हैं, इलेक्शन लड़ सकते हैं, चुनाओं में खड़े हो सकते हैं। इस परकार की हमारे देश में समबिधान में नागरिकों को राजनेतिक समानता है, उसी परकार से हम समाज इक समानता हैं। हमारे सम्विधान बात करता है कि समाज बराबर है, समाज में ना तो भासा की आधार पर, ना तो जाती की आधार पर, ना तो धरम की आधार पर, किसी प्रकार का भेजभाव, मिटाने का प्रियास क्या, आप सब को पतावगा कि हमारे सम्विधान में अज प्रिस्ता, अगर आ सब्सक्राइब कि अगर हम बात हैं अगर हम अगर हम मैं बात नहीं हो तो भारतिय संविधान में सिख्षा को लेकर के बात की गई है सारे अनुचोदों में सिख्षा को लेकर के बात किया गया है अगर आप देखेंगे मौलीक अधिकार में सिख्षा को लेकर के बात की गई है उसी प्रकार से अनुचेद 28-29 में सिख्षा को लेकर के बात की गई है अगर हम मीतिन देखें उसमें भी एजुकेशन की बात की गय तो अगर आप देखोगे तो सिख्षा में समानता की बाती की गई है आप सब देखतों न कि हमारे देश में सिख्षा जो होती भाई सबको मिलती है ना तो आप भासा की आधार पर ना तो इलेगी की आधार पर ना तो छेत्र की आधार पर ना तो जाती की आधार पर ना तो ध में भी हमें समानता की क्या करते हैं, बात करते हैं, और अगर हम बात करें, क्यूंकि पूरा चप्टर इसी बात पर डिपेंड किया है, कि भारतिय सम्मिधान में सिख्छा को ले करके क्या बाती कीए, क्योंकि यही कोश्चन अगर मैं बात नूँ, तो एक्जाम में आपके लिए इंपोर्टेंट बन सकता है, ठीक है, तो जैसे हम लोग बात करें, अगला जो हमारा कोश्चन हैगा, कि मौलिक अधिकारों में सिख्छा को ले करके क्या प्राउधान किये गए, जैसे एक बात बताओ, मौलिक अधिकारों सिख्षा को ले करके कई सरे प्राउधान किये गए, जिसके बारे में हम लोग इहां पर बात करने वाले हैं, तो अगर मैं मौलिक अधिकारों के बात कहें, तो मौलिक अधिकार कानून के सॉमक्ता कानून के सामने हर बादनी बड़ाबर है ये कहते हैं विधी के समक्ष समानता का मतलब क्या होता है कि हर व्यक्ति जो है वह कानून के समक्ष या कानून के समक्ष क्या रहेगा बराबर रहेगा इसको बोल जाता था विधी के समक्ष समानता ठीक है देखो आर्टिकल 14 में बोला गया है कि भारत में सभी व्यक्ति बराबर है और कान रहें हैं और बिधे के समख समानता हैं भी बताती हैसी की सिख्षा को लेकर किसी आप किसी प्रकार का सिख्छा को लेकर के भेदभाव नहीं करेंगे अगर हम लोग आर्टिकार यानि मौलीक अधिकार आर्टिकल 15 की बातरे अनुछेत पंद्रम देखोगे तो अनुछेत पंद्रम एही बोला गया है कि सैच्छी काउसरों में समानता होगी यानि सब को सैच्छी काउसरों में समानता की बात होगी सब को सिख्छा मिलेगी किसी प्रकार का भेदभाव अगर हम आर्टिकल 15 में चार की बात लें तो अनुसूचित जाती और अनुसूचित जंग जाती है जो पिछडे वर्ग है इनके लिए विसेश प्रावधान की बात की गए है क्योंकि जिसको हम आरक्षण की बात करते हैं और आर्टिकल अगर 16 में बात करते हैं तो आर्टिकल 16 में सभी नागरिकों को पिछडे वर्ग है इन वर्गों को आरक्षन की बाकित आप सब को पताओगा ना कि जो बच्चे जैसे ST, SC वर्ग के बच्चे आते हैं या OBC वर्ग के बच्चे होते हैं उनको इसकूलों में वजीखे मिलते हैं यानि स्कोलर सीफ देने का प्रावधान है यह आरक्षन को लेक जणजाती की बच्चे हों उंको हम आरप्षन देगे आरप्षन का पराउधान इसलिए किया गया है ताकि एक इक बनाई जा सके जिसको भाई जाते हैं बच्चा भी स्कूल कोलजे में उसको भी सिच्छा प्राप्त हो सके वा भी पढ़ लिख सके क्या उसको भी सिच्छा मिल सके उसको भी सैच्छिक अधिकार मिल सके इसलिए कह सकते कि पिछडे वर्ग के लिए और जो दलित वर्ग है या कह सकते हैं सिच्छा में भी की गई है अगर हम अनुश्यत आर्टिकल 21 में देखेगा, अनुश्यत 21 में बोला गया है कि 6-14 वर्स के बच्चों के लिए निसुलक और अनिवार सिच्छा देती है, जिसको हम सिच्छा का अधिकार बोलते हैं, सिच्छा का अधिकार बोला क्या बोला जाता है, सिच्छा का अधिकार वो कहता है कि 6-14 वर्ष के बच्चों तक जो हमारी सरकार होगी वो निसूल के सिछा देगी और अनिवार सिछा देगी अनिवार मतला कमपलसरी एजुकेशन है यानि राज जी का यहां गायत है कि वह बच्चों अगर कोई बच्चा 6-14 साल का है अगर वह पढ़ नहीं रहा है तो सीधा कोट में जा सकता है कि मैं पढ़ नहीं पा रहा हूँ या मुझे एजुकेशन नहीं मिल रही है तो डारेक्ट सरकार उसके लिए प्रावधान करेगी तो आर्टिकल 21 में अगर आप देखोगे सिछा का दिकार है जिसमें क्या बोला गया कि 6-14 वर्ष के बच्चों क्या बोलागा भई मेरे 6-14 वर्ष को बच्चों को अगर आप देखेंगे सैची का दिकार यहां पर क्या की गए है प्राप्त की गए है ठीक है यानि 6-14 साल का जो बच्चर गए उसको सैची का दिकार यहां पर दी गए उसी प्रकार से अनुखे 24 में देखोगे जो अनुखे 24 में कहा गया है उसी प्रकार से अनुखे 24 में कहा गया है तो अनुखे 24 में कहा गया कि धार्मिक सोतंतरता की बात करता है धर्म की आधार पर किसी प्रकार का भेदबाव नहीं करेगा कोई व्यक्ति किसी भगवान को मान सकता किसी भगवान की पूजा अर्चना कर अगर उसी प्रकार से देखोगे आगर मैं इसमें बात की ना कि मौलिक अधिकारों सिच्छा को ले करके प्राओध्थन है तो खास तोर से देखोगे तो आत्कल 21 है जो सब्से में सिच्छा की बात आप को आपको थोड़ा एंडरलाइन करके बताना पड़ेगा क्यूंकि इसे में सिच्छा का अधिकार बाहित कहा गया और इसमें यह कहा गया कि 614 साल का जो बच्चा होगा हम उसको निसुल का और अनिवार सिच्छा देंगे यह बहुत इंपोर्टेंट है ठीक है खास तोर से यह आपके लिए ज्यादा इंपोर्टेंट रहने वाला है ठीक है इस सेग्मेंट जो रहेगा ठीक है इसको लेकर करके अगर हम लोग बात करें ठीक है दूसरा अगर आप देखें अलफ संख्यकों के सैच्छिक और सांस्कृतिक और सैच्छिक अदिकार क्या है अलफ संख्यक जो वर्ग है देखो अगर हम बात करें अलफ संख्यक वर्गों की अगर हम बात रहे हैं तो आर्टिकल 29 में अलफ संख्यक मतलब समझते हो ज जैसे खास तो से यगर आप देखोंगा अगर मैं धर्म के आलहर पे बात लूँ तो जैसे मुस्लिम, इसाई, या सिख, जैन, पार्सी के सारे अलपसंख्यक वर्ग में आते हैं जो अलपसंख्यक वर्ग है वो अपनी धर्म को, अपनी भासा को और अपनी संस्कृति को बचाने के लिए परियास कर सकता है या उसका क्या होगा अधिकार होगा अलपसंख्यक वर्ग है दूसरा क्या क्या गया गया जो अलपसंख्यक वर्ग के उसमें 29 में ही बोला गया है कि वह है लोग राज उनकी मदद करेगा ताकि वह अपनी भासा जाती और भासा आज को क्या वंचित नहीं किया जा सकता है यह अलपसंख्यक वर्गों को उनकी जो भासा है उनकी जो संस्कृति उनका जो कल्चर है या उनका जो धरम है उसको बचाने के लिए क्या करेगा राज परियास करेगा और अनुछे 30 में क्या बोला गया अनुछे आर्टिकल 30 में बोला गया कि जो अलपसंख्यक वर्ग के लोग हैं वह अपनी भासा वह अपने धर्म का परचार परसार कर सकते हैं इसके लिए स्कूल खोल सकते हैं और प्रसासनिक काम भी कर सकते हैं आर्टिकल 30 में बोला गया है कि जो अल्वसंख्यक वरगी के लोग हैं वह अपने धरम को लेकर को धरम को बढ़ाने के लिए या अपनी भासा का परचार परसार करने के लिए वह विद्याले खोल सकते हैं, स्कूल खोल सकते हैं, यह अनुशेत 30 में बोला गया है, और थास तो पूपने में बोला जाता है कि जो अलसंख्यक वरगी के लोग है वह क्या कर सकते हैं अपनी धरम और भासा को बढ़ाने के लिए सैचर्चिक संस्थान यानि teaching institute जो होता है यानि खास्त से education के संस्थानों को क्या कर सकते हैं खोल सकते हैं और यहां कारिकों कर सकते हैं ठीक है यह खास्त से अलफसंखों को लिए करके बात की गई अब हम बात हैं राज के नीती निर्देशक सिध्धान देखो जब हमारा देश आजा दुगा न तो बहुत सारे नियम कानुनों को तुरंत लागू कर दिया गया वहिया जिस दिन देश आजा दुगा और 26 जनुर में से पचास को सारे नियम लागू गये लेकिन सरकार उस समय हमारी सरकार के पास इतना पैसा नहीं था इतना बजट नहीं था और इतने संसाधन नहीं थे इसलिए क्या किया गया संभिधान निर्माता जो थे उन्होंने बोला कि जो चीज़े राज जी अभी कर सकता राज में सरकार समझना राज जी अभी कर सकता हम लोग उसको मौली कजिकार में डाल देते हैं और जो राज यानि जो हमारी सरकार फ्यूचर में करें गया भविस्त में करेंगी उसको हम राज के नीती निर्देशक सिधान में राज के नीती निर्देशक सिधान का मतलब होता है कि ऐसे नियम कानून जो आने वाले समय में राज यानि सरकार इसको implement करेगी यानि इंको लागू करने का प्यास करेगी तो राज के जो नीती निर्देशक सिधान्त है अनुछे 36 से ले करके अनुछे 51 तक चलता है अनुछे 36 से 51 तक क्या है ऐसे बाते कही गई है जो हमारी सरकार जो होगी वह आने वाले समय में काम करेगी इसी को बोला जाता है राज के नीती निर्देशक सिधान्त और हम बात करेंगे राज के जो नीती निर्देशक सिधान्त है उनमें सिख्छा को ले करके एजुकेशन को ले करके क्या-क्या बाते कही गई है अगर मैं बात कूं तो अगर आप देखोगे अनुछे 41 में यह बोला गया है कि राज ज कि देखो जब हमारा देश आजाद हुगा ना तो उस समय सिच्छक अधिकार लोगों को नहीं दिया गया था लेकिन बात मिला ना सिच्छक अधिकार ना तो बहुत पहले आर्टिकल 41 में पहले इस बात को आप बोलो गए तो बोल दिया गया था अनुशेद 41 में क्या बोला गया है कि राज जी का है काम होगा कि वहां काम करने का अधिकार और सिच्छक अधिकार लोगों को देगा वही काम करने का अधिकार भी लोगों को आज समय मिल गया है और सिच्छक अधिकार भी देने का काम कौन करेगा यह आगर अनुशेद 42 में क सिच्छा और अनिवार सिच्छा किनी डिखीगे देखो जब हम्ätter पंच लोगों को जती कि बोला गया था ती निशुल के पार अनिवार सिच्छा उसस ** सबको सिच्छा डीयोट और अनुश्यदे उने मौलिक अधिकार में लेकर की गए हैं तो नीति इंडे सिध्धान का मतलब होता कि ऐसी बाती हैं जो जब देश आजाद हुआ था उस समय बताई गई थी आने वाले समय में राज करेगा अब धीरे-धीरे सरकारी इसको क्या करें इंप्लीमेंट करें जैसे अमचेद भी वो लग में ले सकता जीसे मालोग तुम कहीं अडमीशन ले को पता होगा, आर्टिकल 21 में मैंने आपको बता ही दिया, जिसमें कहा गया कि सबको भाई आपको क्या करना है, कि निस्खुल का अन्यवार सिछा देने की क्या की गई है, बात की गई, अगर उसी प्रकार से देखेंगे, अनुचेद 45 में, अनुचेद 15 और 29 में, अनुचेद की जो सरकार होगी, वह सभी को अनिवार सिछा देगी, यह हर व्यक्ती को सिछा मिलेगी, और सिछा मिले में किसी प्रकार का आपको भेद भाव नहीं करना है, ना तो जाती क्या दार परे, भाई, कोई भेद भाव नहीं करना है, देखो अनुचेद 46 में, अनुचेद 46 में क्या बोला गया था राज के नीती मिर्देसक सिधान है यह बोला गया भाई मेरे कि जो हमारी सरकार होगी वह जो जन्ता के दूर बले जो गरीब वर्ग है यह जैसे स्टी हैं स्टी हैं पिछड़े वर्ग की लोग हैं इनके लिए सैच्छिक अधिकारों को की बात करेगी और आगे आने वाले से में आप से कोता है कि हमारी सरकार जो है अगर आप देखो एस्टी एस्टी उनको आरक्षन दे करते हैं स्कूल कोलेजिये में उनके लिए हमने क्या कर रखा है तो यह किसमें किया गया है राज के नीती निर्देसक सिधानतों में कहा गया है ठीक है भाई जैसे इसमें अगर आप देखो त्री भासा फार्मूला की अगर आपको तीन लेंगे एक तो एक अंतरराश्टी फासा जो भीदेशी बहासा जैसे अंग्रेजी सीख लो या कोई और शीक लो और एक आपको हमारे हिंदी सीखनी पड़ेगी और आपको आपको एक छेत्री भास होगे उसी आधार पर आपको एक विदेशी भासा और आपको एक हिंदी सीखनी पड़ेगी यही यह त्री भासा फार्मूला और त्री भासा फार्मूला में आपको एक आउध्रिक भारती भासा यानि एक इंडियन लेंग्वेज सीखनी पड़ेगी और एक विदेशी भासा सीखनी पढ़ेगी और आपको एक जो आपकी local language है जैसे बिहार का आदमी है तो मैथली सीख ले भाई बंगाल का आदमी तो बंगाली सीख ले गुजरात का आदमी तो गुजराती सीख ले महराष्ट के लोग है तो मराठी सीख ले मराठी पढ़ेंग कि आपको एक तो अंग्रेजी, अंग्रेजी का दूती अस्थान रहेगा, यहीं आपको अंग्रेजी सिखानी पड़े ही, चाहे आप पहली सिखाओ या सेकंडरीम सिखाओ, अंग्रेजी सिखानी है, दूसरा आपको हिंदी सिखानी है, हिंदी का पर्थम अस्थान रहेगा, किसरी language आपको क्या शिखानी रहेगी आपको 3 भासा सिखानी है हिंदी संस्कस्रीट में एक भासा सिखा सकते हो अंगरेजी शिखा सकते हो एक आपको क्या शिखानी है लोकल ये भारती भासा रहेगी नीकी चैएगी स्थ लिखेशता न कमी निति 2020 में यह होता है त्रे भांसा फार्मूला होता है ठीक है ? त्री भांसा फार्मूला आपके लिए itjets्षे इम्पॉर्टंट हो सकता है। मौले कजिकारों सिफ्षा को ले करकर के क्या बाती कहीं मैंनी आपको शुरूँ बता जैं। अनुछेद 21 में जैसे क्या बोला गया है? अनुछेद 21 में बोला गया है कि राज च्वर्स के बच्चों को निसूल को अनिवार सिछा देगा यह राजी का काम होगा अनुशेद 45 में क्या बोलगा अनुशेद 45 में बोलगा है कि जो राज के निती निसिद्धान था है उसमें बोलगा ना कि 6 से कम 6 वर्स से और 14 वर्स के आई को बच्चों को अगर आप देखोगे राज पूरी उमर जो उनको क्या लेगा सिख्छा देने के बात करेगा उनका बच्चा 6 से 14 साल का है तो उनको बच्चों को पढ़ाना है अगर कोई माता पिता अपने 6 से 14 साल के बच्चों को नहीं पढ़ा रहे तो सरकार उनको उन पर मुकदमा चला सकते उनको जेल भी भेजने का प्रावधान है भाई ये कर्तब है मा बाप का ये कर्तब है कि कि अगर आपका बच्चा 6-14 साल का है तो उसको पढ़ाना ही पढ़ाना यह नहीं कि कहीं पर जा करके काम करवाना है नौकरी करवानी यह नहीं करवाना है आपको पढ़ाना ही पढ़ेगा इस प्रकार का भी प्रावधान अगर आप देखेंगे तो किया गया है सिच्छा को ल सब्सक्राइब दूसरा सरकार क्या करेगी जो गरीब बच्चे उनको वजीफा देने का प्रियास करेगी या उनके लिए बित्य पुनर भरंड करेगी जैसे देखें इसकूलों में स्कोलर्शिप मिलती है तो यह भी प्रावधन किया सिच्छा को ले करके प्रावधन है पर व प्रमाणपत्र को नहीं देखा जाएगा यानि किसी बच्चे को भी अगर अगर उसे पास आयू प्रमाणपत्र नहीं है उसको नहीं देखा जाएगा तब भी उसको एडिमिसन देना ही देना है इसका भी और बच्चे को मारना पीटना नहीं यह सिच्छा का दिकार में भा बच्चों को विद्याले नहीं छोड़ें इसके लिए सरकार या इनके लिए सरकार क्या गएगी हमारी परियास करेगी इस सिख्चा को लेकर कि अगर आप देखेंगे तमाम तरह के परियास किये गहें ताकि सभी को सिख्चा एजुकेशन दी जा सके ठीक है अगर हम लोग दि इच्छा दे सके उनको भी एजुकेशन दी जा सके खास तोर से दिव्यांग अधिकार अधनियम जो बना है और पी डव्लूड अधनियम 2016 2016 में बोला गया है कि जो भी दिव्यांग बच्चे होंगे जिसको हम दिव्यांग बोलते हैं उनको सरकार क्या फ्री और मुक्त एज सच्छा आयोग कव्यांग बनाए गया है उंको रेगुलेट करने के लीए एक आयोग बना था जिसको हम बोलते हैं 20 20डच इसको जाना जाता। सारी इसे में हैंडल होती है बना गया उसी प्रकार से देखें कि माध्यमिक सिच्छा आयोग बना गया है उनुस्वांत रेपन बना था सिच्छा आयोग आया था ठीक है और आश्टी यह ज्यान आयोग क्या है इसमें मुझे लगता माध्यमिक सिच्छा आयोग हो सकता है दू स्वतन्तरता के बाद लोगों को उच्छी सिच्छा की बहुत ज़्याद जरूरत है तब उच्छी सिच्छा को ले करके बहुत जाद बात की गई थे इसलिए जो आयोग की नुक्ति की गई है इसके तहत कहसते हैं उन्होंने उस आयोग ने अपनी रैपोर्ट दी थी कि भारत में उच्ची सिच्छा के लिए किसके लिए भाई मेरे भारत में उच्च सिच्छा के लिए हमें एक आयोग बनाना चाहिए जिसके तहत अगर आप देखूगे बना था अगर आप देखें विस विद्यला आयोग की क्यान कौन सी संतुति यानि कौन कौन सी सिफार से हैं तो विस विद्यला जो आयोग उसने क को परसिक्षण किया जा सके ठीक है मन को निडर बनाया जा सके ठीक है सांस्कृतिक विरावसत को बचाने के लिए का सकते विस्विद्यायोग का यहां पर गठन किया गया है ब्योसाइक और विर्तिक परसिक्षण देना आप सो को बता ना आज के समय ब्योसाइक भी कर्तब है सैचिक और परिच्छाओं के लिए उच्छतम मानक बना रखना विस्विद्यालय आयोग की अस्थापना इसलिए किये गई थी ताकि जो सैचिक वर्क है और जो परिच्छाओं का मुल्यंकन है इसको उच्छ लेवल का है इसका इस्टेंडर्ड अच्छा बनाया जा कियां सके और सभी को बनाने के काम करता है यही प्रभेश के मानक अगर आपको किसी फीक्राइब तो कम से कम आप को बारवी कच्छा पास होना जरूरी है तभी आप किसी इन्वस्टी में जा करके पढ़ाई कर सकते हैं या जो खास्तों बीए करना है या में करना है उसके लिए विस विद्याले बिद्याले सिच्छा नि 10 या 12 के बाद छात्रों को अलग अलग ब्योसाय में अस्तान्तित करने के लिए काम किया गया है ठीक है कोई बच्चा अगर इंटर्मीडियट यानि बारवी की पढ़ाई कर लेता है तो बिस विद्याले के पार्ट करम को आयूजित किया जाएगा ठ अगर आप करने के लिए उसको अच्छी तरीकी से रेगुलेट किया ज़सके अगर आप देखोगे उच्य सिच्छा को रेगुलेट करने के लिए सिच्छा का संचालन करने के लिए कह सकते हो कि 20 विदलय की गई उसी प्रकार से अगर हम देखेंगे माध्मिक सिच्छायोग क्या है तो अगर माध्मिक सिच्छायोग की अगर हम बात करोगे इसको लेकर करके अगर आप देखोगे तो इसको डाक्टर लेटमर स्वामी मुदा इसको मुदालियर आयोग के भी नाम से जाना जाता है जिसको माध्मिक सिच्छा आयोग की बात की जाती है माध्मिक सिच्छा मतलब समझते हो माध्मिक सिच्छा का सिंपल सा मतलब होता है भाई मेरे कि एक करना है जो हमारा प्रार्थमिक होता है और जो जूनियर होता है उसक माधमिक सिच्छायोगु में देखोगे तो अंँघ्जी सिच्छायोग के अगर आप सिच्छा के लिए एक नय पकरम् पैटन को तैयार किया जाएगा अगर माधमिक junior, माध्मिक, senior अवस्ता में 3 साल की आउधी होनी चाहिए होता निए जैसे खास तो से class 1 से लेकर के 5 तक class 6 से लेकर के 8 तक class 9 and 10 class 11 and 12 इसको लेकर के बाद के माध्मिक किसको बोला जाता है यानि class 6 से लेकर के 8 तक को क्या बोला जाता है माध्मिक बोला जाता है ठीक है और यानि 9-10 को क्या बला आता है उच्छ माध्मिक बोला जाता है ठीक है माध्मिक खास तोर से दिखोगा अगर हम यानि आयोग ने इंटर्मीडियेट मनें बारवी कक्छा को समात करने का भी सुझाव दिया था बारवी कक्छा को बिस विद्यलय में जोड़ा जाना चाहिए जब यह माध्मिक सिख्छायोगा था इसने बोला था कि जो बारवी क्लास है इसको यानि इन्वस्टी में डाल दीजे और खास तोर माध्मिक सिख्छायोग ने सिफारिष की थी दूसरा आकर माध्मिक सिख्छायोग की बात लें तो इसने बोला था कि आपको क्या करना है सिख्छा के लिए क्या करना है सिख्छा में नए ने विचार आए इसके लिए हमें बढ़ावा देना है दूसरा क्या पाठक्रम में बदलाव करने की इसने बात बोली थी पार्टक्रम में अगर आप दें जैसे पोले टेक्निक यानि तकनी की सिच्छा करने की होता नहीं जो पोले टेक्निक कोलेज होते हैं पोले टेक्निक कोलेज खोल करके हम क्या कर सकें एक प्रकार से ब्योसाइक सिच्छा को बढ़ावा द ग्यान की भी सिच्छा हो यह हमारे स्कूल कोलेजियों में सभी प्रकार की सिच्छा परदान की जाए यह माध्मिक सिच्छा योग ने बोला था कि जो दिव्यांग है जो पिछड़े वर के बच्चे हैं इनको विद्याले में लाने पर बल दिया जाए साथ में जो मुख और पहीर बच्चे हैं नहीं जो दिव्यांग बच्चे हैं इनके लिए अलग से स्कूल कोलेजियों को खोला जाए ठीक है दूसरा माध्मिक सिच्छा योग ने बोला था कि हमारे बच्चों को दो भासा कम से कम पढ़ानी चाहिए ठीक है दूसरा करम बच्चों को जो ब्यवारी ज्यान होता है उस पर बल दीजे अगर आयोग की सबसे बड़ी तकनीकी और अद्दोगिक विद्याले को अस्थापित करने के यहीं माध्मिक सिच्छा योग जो बोला था इसने टेक्निकल एजूकेशन और अद्दोगिक आईटिय आयोग ने परिच्छा और मूल्यांकन को बहतर करने को प्रल दिया आयोग ने क्या बोला था कि परिक्चा के घंत में कमपार्टमेंट परिक्षाओं को 45 जो बच्चे फेल हो जाते हैं उनके लिए अलग से apartment exam conduct N workshop परिक्षाओं की 45 यह किसने बोला था यह सारी सुझाओं किसंने दी थे ज़े ने दिया था और denby सिच्छा यानि छे लेकर करके जो 10 तक की सिच्छा होती है इसको मादमिक सिच्छा खास तोर से 6-8 तक को हम मादमिक सिच्छा कहते हैं इसको ले करके मादमिक सिच्छायोग ने तमाम तरह की सिफार से की थी और तमाम तरह की उन्हें क्या अपनी बाते बुली थी ठीक है? माधमिक सिच्छायोग आपके लिए काफी important है और जैसे अगर सिच्छायोग सब्सक्राइबा Bitch दिया? तब भी आप माधमिक सिच्छायोग में जो बोला गया वही सारी बात भी आपको कर देना खासते कर मैं सिच्छायोग की बात लूँ तो सिच्छायोग में ये बोला गया था कि हमारी जो एजुकेशन है एजुकेशन को हमें क्या करना है 10 प्लस 2 कर देना है 10 प्लस 2 करने की बात की दियानी 10 यानी 10 प्लस 2 यानी 12 तक हमारा क्या होगा इसकूली सिच्छा को रखना पर बाकि वही सारी बाते जो मैंने बताए था आपको ही सिुख्रायोग में लिख देना जो सिछ्छायोग उसने मात्री भासा में च्हेतरी भासा में सिच्छाओनी की इस की भी इस ने बात की थी और इस प्रकार की बातें हैं वही सारी चीज़ जो मैंने सिच्छा यूग impat K լोला था वही्या tekrar bara । राष्टी ग्या forwards Pacific me cleaning andी फैं रास्टी जो ग्यानायोंग है रास्टि ए Sh urban wandrain 진행 ने के लिए यह सिच्छा का प्रसार करने के लिए भारत सरकार लेकर क्या थी ताकि हमारे देश में सिच्छा का प्रसार हो से खास तोर से आपके लिए माध्मिक सिच्छायोग और 20 विद्यला सिच्छा उग इससे आपसे एकजाम में कोस्चन जरूर पूचे जा सकते हैं एक चीज बहुत बता दूँ जै कि आपको सिच्छायोग में भी लिख देनी कोई दिकर नहीं मत लिखना वहां पर सिच्छायोग लिख देना सेम बाते आप दोनों में क्या कर सकते हैं कोई दिक्कत नहीं ऐसे कर सकते हो मार्क्स मिल जाता है उसमें कोई समस्या नहीं जो मैं चीजे बता रहा हूं इस बात का ध्यान रखना क्योंकि सिच्छायोग में सारी यहीं सिफार्ची की गई है अगर आप देखों सभी में यहीं बोला गली कि हमें 10 यानि 10 प्लस टू करना है और इसमें क्या बोलागा सारा 10 प्लस 2 प्लस 3 ऍस प्रकार के हमें सिच्छा को क्या करना है लेकर कि आना है इसे हमारी तू प्लस त्री इसकंपरावधन किया है सभी में अब होगे सिठ्चा देखोगा जैसे रोजगार की सिच्छा स्वास्ति की सिच्छा या कानून की सिच्छा यो परण की सिच्छा हमको देनी है दूसरा क्या सिच्छ बोलता है ITC का प्रयोग, एक computer और technology के आधारित भी सिच्छा देनी की बात की गई है, computer और technology के आधार पर भी बच्चों के सिच्छा दी जाए, इसको भी लेकर कि यहाँ पर प्रावधान किया गया है, तो खास तो से दूसरा chapter जो है, कम से कम मैं जरूर कह सकते हूं, आपके exam में एक आय योग जरूर आ सकता है, सिच्छा योग कोई आयोग आएगा, और इसको आराम से बना करके क्या कर सकते हैं, आप लोग लिख सकते हैं, ठीक है, अब चली हम लोग देख लेते हैं, अगला जो हमारा chapter रहने वाला है, chapter number second जो रहेगा, जो रहेगा, भारत में सैच्छिक नीति है, इसमें क्या बोला गए था, इसमें 10 प्लस 2 और प्लस 3 की बात की गई है, ठीक है, इसमें 10 प्लस 2 की बात है, लेकिन जो ए है, दो तीन ही हमें important है, खास होसे, राष्टिय सिच्छा नीति 1968, राष्टिय सिच्छा नीति 1986, और राष्टिय सिच्छा नीति 2020, new NAP 2020, यह ती ठीक है तो राष्टी सिच्छा नीती 1968 में क्या बोला गया था कब बोला गया था जिसको हम लोग खास तोर से कोठारी आयोग के नाम से जानते हैं किसको जानते हैं कोठारी आयोग के नाम से जाना जाता है इसको कोठारी आयोग 1968 में सिच्छा के लिए क्या-क्या पुरावधा कि गए तो जबहाई 1968 में जो पठारी आयोगा था उसने सिच्छा को ले करके क्या क्या बोला था तो सबसे पहले बात बोली थी कि निसुल को रानिवार सिच्छा देना 14 वर्स के आयू तक के बच्चों के लिए निसुल को रानिवार सिच्छा देनी किस ने बोला था को ठारी इस ने बोल था सिच्छों के स्थिति में सुधार किया जाए साथ में जो ब्रेहेटर इसको बढ़ावाद दिया जाए यह यानि कौठारी कमिषन मुलाथ है कोठारी आग को ही बोलते हैं ठीक है कोठारी आयो को ही क्या बोला जाता है राष्टी सिच्छा निती 1968 यानि दो बाते तीसरी बात यानि भासा को लेकर की बोला गया था और जो आपको अग देखेंगे जो राष्टी सिच्छा निती 1968 है इसी में त्री भासा फार्मूला की ब पढ़ेगा एक तो आप इंग्लिस पढ़ाएंगे एक आप छित्री भासा पढ़ाएंगे एक त्री भासा फार्मूला को लेकर किसमी बात की गई अगर आप देखेंगे तो राष्टी सिच्छा नीती 1968 में बोला गया है अगला सैची कौसरों में समानता रहेगी देखो अगर किसी भी आधार पर किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं किया जाएगा जहां सैच्छिक आउसरों की समानता की बात करता है यनि सभी को समान सिच्छा दी जाएगी यनि किसी प्रकार की रंग के आधार पर रूप के आधार पर भासा की आधार पर जाती के आधार पर किसी भेदभाव नहीं किया जाएगा पर्तिभा की पहचान राष्टी सिच्छानीती 1960 कहती है कि हम पर्तिभा की पहचान करेंगे यानि कमपड़िट एक्जाम करवाएगे और जो बच्चे उसमें सफलता प्राथ करेंगे सरकार उनकी क्या करेगी मदद करीगी कार अनुभा राष्टी सिवा नी सिच्छकों यानि सिच्छा को बढ़ावा देने के लिए चरित नमान जैसी चीजों को बढ़ावा दिये जाएगा ठीक है अगला देखोगे बिज्ञान सिच्छा का नुसंधान यहीं जो बिज्ञान की सिच्छा उसको बढ़ावा दिये जाएगा खास तोर से साइंस की जो सिच्छा है उसको बढ़ावा देने के लिए किस में बोलागा था राश्ठी सिच्छा निती 1968 में वो लगा था हमें विज्ण की जो सिच्छा है विज्ञान की सिच्छा को हम उच प्रॉत्थ साथ ही साथ आर्थी विकास को गती देने के लिए गणीत ऑर विज्यान को पूरे विद्याले में पढ़ाया जाएगा गणीत और विज्यान की सिच्छा और अगर अगर आप देखेंगे तो आपको आईटियाई याँगर आप देखेंगे पोलेट्क जो है ताकि बच्चों को किरसी की भी सिच्छा और उद्दोगों की सिच्छा यानि जो इंडस्ट्री है उसकी भी सिच्छा देने का काम किया जएगा पुस्तकों का उत्पादन यानि सरकार ही क्या करेगी यानि जो स्कूल कोलेज होंगे उनकी किताबे जो बनेगी वहां सरकार बन जो बोर्ड होते हैं लग-अलग ये भी क्या करेंगे ये एजुकेशन ये की जो किताबी होगी जो किताबी की छपाई भी करेंगे ताकि किताबों की गुरुवत्ता बनी रहे परिच्छाओं को भी संचालित किया जाएगा और इसके लिए बोर्ड की अस्थापना की गई थी मादमिक सिच्छा को लेकर के भी काफी प्रियास किये जाएगा और मादमिक सिच्छा को बढ़ावा देने के लिए क्या करेगी सरकार प्रियास करेगी विस विद्यदयले सिच्छा को लेकरके बोला गया था, внеш volcanic में बोला गए था, कि जो 20 विद्यदयले सिच्छा आयोग है, वहージविद्यदयले का part-run क्या होगा, खास तर से graduation की जो सिच्छा होगी, अशको 20 विद्य diff j the शिच्छा में जोडा जाएगा, और जो हमारा 20 विद्यला सिच्छा आयोग है वह गरिजुएशन लेबल या वो पोस्ट विजुएशन लेबल की जो सिच्छा यानि जो से बीए और एम्मे की सिच्छा है उसको बढ़ावा देने के लिए जो हमारा 20 विद्यला आयोग संगठनों काम करेगा ठीक है आंसकालिक सिच्छा यानि जो लोग ऐसे लोग हैं जो सर्मिक हैं जो मजदूर हैं जो भाई मेरे कभी पढ़ा नहीं पाए हैं जिनके उमर जादा हो गई है उनको हम आंसकालिक सिच्छा देने का प्रियास करेंगे जिसको हम बोलते प्रौड सिच्छा जैसे मालों कोई 50 साल का हो गया सारीरी सिच्छा को बर बल दिया जाए जिसको हम फिजिकल एजुक्रिशन बोलते हैं सारीरी सिच्छा पर भी क्या बोला गया है बढ़ावात ये निकास क्या करेंगी सरकार प्रियास करेंगी और सिच्छा कैसे रहेगी हमारी 10 प्लस 2 प्लस 3 रखी जाएगी क्या रखी जा कि राष्ट्य सिच्छा नीती 1968 में इस प्रकार के प्रावधन किये गए हैं और जो जो में चीजे पॉइंट हैं पॉइंट को सारा हेडिंग में लिखना पड़ेगा और फिर हेडिंग में अच्छे से आप सब इसकू कया करना है एकस्प्लेयन करना थाही में ध्यान में रखेगा अगला अग्ला जो रेक्र हमारे राष्ट्य सिच्छा नीती 1986 क्या है दोनो same to same हैं क्या हैं दोनो same to same है बस थोड़ा सा change करेगी थोड़ा सा change करेगी अगर आप देखोगे थोड़ा सा change एक करेगी कि इसमें हम free education की बात करेगे 6 से 14 साथ देखो राष्टे सिच्छा नीती जो 1968 है ये free education की बात करेगी अनिवार सिच्छा की बात करती है निशुलक और अनिवार सिच्छा को इसमें जोड़ दीगा है बाकी जो राष्टे सिच्छा नीती 1968 है वही राष्टे सिच्छा नीती 1986 में भी वही सारे point बना देना वही सारे heading बना देना और राष्टी सिच्छा नीती में भी बातें लिकर कियानी है, जो हमने राष्टी सिच्छा नीती 1968 में बात किया है, same to same करना, सीरफ इसमें क्या गएगा है, निसूल के सिच्छा की बात की गई, अनिवार सिच्छा की बात की गई, यह थोड़ा सा लग, और बाकी अगर आप इसमें भी राष्टी सिच्छा नीती में 1960 में यही बोला गया कि सिच्छा कैसे हुगे 10 प्लस 2 प्लस 3 की बात की गई है अगर आप देखेगे ठीक है यानि 14 वर्स के आयू के बच्चों को सार भौमिक सिच्छा का मतलब था यानि सभी को सिच्छा मिलेगी हर वर्ग के व्यक् यही महिला है पुरुस है यही सबको सिच्छा प्रदान कर यहीं अगर आप दीखेंगे तो राष्टी सिच्छा नीति जो 1968 פ TA लेकर के बात कि गई है और इसमें प्रात्मिकन क्लेका मप घरती कर आफी बात कि दिए जो पढ़ाई हुआ सारीम्वर्ट पर जो लोग है जो पिछड़े वार कि लोग है इनको सिच्छा में इनको वजीति यानि इनका नामंकन भी किया जाएगा साथ ही साथ जो STSC वर्ग के जो बच्चे हैं इनको निशुल इनको खास तोरसे इनको खिताबे भी दी जाएगी और इनको आरक्षन लोग हैं उनको भी सिच्छा देने की बाद की खास तो से ओपन और डिस्टेंस लर नहीं खास तो से जैसे इगनु जैसे इन्वस्टियां है उन सभी इन्वस्टियों के स्थापना लगाई लेकन उसके बाद आप देखोगे जो राष्टिय सिच्छा निती इसमें बोला गया था कि हम ओपन डिस्टेंस सिच्छा याँ यह जरी अगर करके कि सिच्छा विध्यालज होता है इसको लेकर के बात किसी में बोली गये है जो हमारी राष्ट्री सिच्छा नीती 1986 है जैसे इन्वस्टी हैं जो इसे प्रकार के काफी बड़ी संख्य में अगला देखें कि तो ब्यवसाइक शिच्छा को लेकर बाती की गई है अगर आप देखें कि राष्टी सिच्छा नीती जो मुक्त सिच्छा यानि ओपन इसको बढ़ावा देने के लिए क्या करेगा प्रयास करेगा नौकरियों से डिग्री से अलग करना नौकरियों को नौकरियों को क्या बिल्कुल अलग कर दिया सिच्छा निती अगर आप देखेंगे जो 1968 है थोड़ा सा अंतर है थोड़ा सा डिफ्रेंस है दोनों में दोनों में से अगर कह सकता हूं एक आपके जाम में उच्छी जरूर जा सकते हैं और आज जरूर आ सकता है कोई भी आएगी आराम से इसको लिख देजिए पॉइंट ब भाई ये पूंचा जा सकता है राश्टे सिच्छा निती और मुझे लगता है कि प्रीव्यश एक्जाम में यहम उसमें कोस्ट्न जरूर आएक उस्ट्न आया ही होगा इस शीच्छा निती 2020 की बात गया है इनसे में बोला गया है तो अगर आप देखोगे एक विद्ध्याल पर सबसे ज़्यादा बल देती है ठीक है टेकनिकल एजुकेशन पर ये ब्योसाइक सिच्छा पर भी सबसे ज़्यादा बल दिया गया है अगर हम राष्टी सिच्छा नीती यहीं 2020 की बात नहीं तो इसमें क्या वो लगा है कि पूरों विद्याल है यहीं कच्छा 12 तक विद् सबसे पहले क्या पांच वी तक पढ़ा जाएगा और फिर आपका देखोगे थ्री अलग रहेगा इस प्रकार से किया गया अगर आप देखेंगे इसमें बड़ा बदलाव किया गया है अगर आप देखेंगे संस्थापक यानि साक्षर्ता यानि साक्षर्ता बढ़ाने के लिए राष्टी मिशन की अस्थापना की गई है अगर आप देखेंगे इसमें मात्री भासा में ही सिच्छा दी जाएगी जो राष्टी सिच्छा चेत की भासा होगी जो आम बोले। जैसे मराठी में, गुजराटी में, मल्याला में, कन्णडे में, पंजाबी में, बंगाली में एस प्रकार की भासओ में आपको तिक्ष दी जाएदे जो सिच्छों को की भरती है जो योगता है इसको भी मजबूती और पार्दिर्स्ता लेने की बात की गई है राज विद्याले मानक प्राधिकर्ण की अस्थापना की जाएगी ठीक है उच्छी सिच्छा के लिए अगर आप देखेगे पचास परसंट तक हमको उच्छी सिच्छा बढाना है उसी प्रकार से अगर आप देखोगे तो सिच्छा को लेकर के और इसमें खास तोर से ITC और इसमें क्या जो राश्टी सिच्छा निति जो 2020 आये इसमें 40 परसंट यह स्टेशंड जो स्टेश नीति जो है इसमें चालिस पर संट जो सलेडेफ, है इसमें चार वर्सी रहेगा तो कितने साल का होगा चार साल बढ़ााया चार साल का ना चार साल कर दिये जगा इसको ल के लिक सित्वाथ है बृफ्ट एक एक जरूर देखने को मिल सकता इसको अच्छे से कंग चर्ट चाप्ते मुanie संबंदी मूद्दयung सिख्धा में कौ替 काउन से बढ़ा है जी सबसे बड़ी आउधाना यह होती है कि वाई जुआ है कर दूसरा सिख्धा क्या बड़ी सिच्छा है गुनवुत्ता है गुनवत्ता अगर आप देखो सबसे बड़ी समस्या रित्ति सरकारी स्कूल जो टीचर है वह पढ़ा नहीं रहें निस सिछा की गुणवत्ता को लेकर के सबसे ज्यादा समस्या आजकल बनी ले खास तो जो गौर्मेंट टी स्कूल है उनमें सिछा को लेकर के बड़ा है फिर भी आगर आप देखें सरकार त सिछा नहीं मिल पारी है उसी अधर्प के सकते हमारे इसमें सब को सिछा मिले बिखाय अगर आप दूसरा से देखो गे तो लोगों को आरक्षन कि शुविदायां दी जाती है वो हो उनको मिदे में वी दिया जाता है खाना वी दिया जाता है उनको पैसे भी दी जाते हैं, उनको किताबे भी दी जाती है, ताकि हर व्यक्ति को सिच्छा मिल सके, ठीक है, अगला मुद्धा क्या सिच्छा का निजी गण बहुत ज़्याद रहा, अगर आप देखोगे, आज देखो प्राइवेट इस्कूल कितने खुल गए है, या सिच् कितने जादा, और प्राइवेट इस्कूल में देखो कितने लगातार बढ़ते चला रहे, वह इसी प्रकास से जो कोलेज की बात रहे, चैया अगर आप कोलेज भी देखो, कोलेज भी धुनिया भर के प्राइवेट कोलेज खुल गए है, बड़ी संख्य में, यानि आज से ही बनी है, कि मिजी कण होता जारा, मिजी कण का मतलब से प्राइवेट होता चला जारा, आज सिच्छा पूरी तरह से प्राइवेट होती चली जा रहे है, और हर व्यक्ति के लिए सिच्छा जो है, मुश्किल होती चली जा रहे है, भाई प्राइवेट सिच्छा कौन साथ कर सकें दूसरा अगर आप देखा आमारे देश में जो सिच्छा है वह बहुत महेंगी होती चली जा रही है इतना लोगों के पास पैसा ही नहीं है कि वह अपने बच्चों को पढ़ा सकें या उनकी पढ़ाई को कंप्लीट करवा सकें यह बहुत बड़ी समस्या दूसरा पर्याप्त धन की कमी को यह करके बात लेंगे दूसरा अगर आप देखेंगे तो सिच्छा महेंगी होती जा रही है यह बहुत वह बड़ी समस्या का महेंगा हो जाना लोगों के पास पैसा भी नहीं है और हमारे देश में जो एज़िप्यस है वह साल दर साल अगर आप दे देखोगे तो आपकी फीस भी हर साल बढ़ती जा रहे हैं तो बहुत ज्यादा बढ़ती चले जा रहे हैं कहीं कहीं पर देखोगे जाओ अगर सरकारी स्कूल में जाओ तो वहाँ पर स्टूडेंट ही नहीं है यानि कई बार तो ऐसा हो जाता किसी सरकारी स्कूल में पीचर जादा हो गए बच्चे उतने हैं तो सिच्छक चात्र अनुपाद भी अगर आप देखोगे तो हमारे जिसमें एक बड़ी समस्या ब घतितक की सिच्छा की पहुंचिन ही है लोगों के पास इतना पैसा ही नहीं है कि अपने पच्चों को पढ़ा सके अगर धाले सिच्छा में ज़्यादा पाइस का महगा होजाना क्या है आप देखने बैई एजुकेशन कितनी सारी महंगी होती चलिए कितनी हर साल दर साल अगर आप इगनु को ही देखोगे तो इगनु में हर साल यानि हर छे मेनी जब एड़िशन शुरू होता तो देखतो यानि 200-400 रुपए बढ़ी जाते हैं क्या है यह सिच्छा महंगी होती चलिए और इस कहीं पर सिच्छक ज्यादा हो जारे हैं चात्र कम हैं कहीं कहीं पर देखोगे चात्र ज्यादा हो गएं सिच्छक ही कम है तो सिच्छक छात्र अनपात भी एक गंभीर समस्य बनिये जहां पर छात्र बहुत ज्यादा सिच्छक कम है वहां पर बच्चे को जितना पढ़ाना उतना वो पढ़ानी पा रहे हैं बच्चे पांसा है उनको स्कूल में देखो गए च्छाथ तो यहां भी एक बड़ी समस्य है सरकारी स्कूलों में आपने देखा कि वहाँ पर टीचर ज्यादा बढ़ते चले जा रहे हैं और जो चात्र हैं उनकी संक्या में कम देखने मिलते हैं तो यह भी यह कह सकते हैं में एक बहुत बड़ी चिंता और क्या है ज्वे बने तो शिख्षा के लिए क्या-क्या मुद्ध्य हैं यह चुनावतियां है यह आपसे कोई पूछैंगा तो इनहीं क्या क्या करना है हेडिंग बना देना है और हेडिंग बनाकर करना है इनः को आपको क्या करना explain कर देना क्यूंकि योगूंचन ज sutton जाएंगे ज़्यादा तर बीस नंबर में पूच्छा जगा और बीस नंबर के लिए कम से कम चार पेज तो लिखना होगा और चार पेज लिखने के लिए क्या करोगे इन सभी को heading बनाईए और heading डाल डाल करके क्या करना आपको explain कर देना यह तो थोड़ा आसान था ही जी था यह तो आप सभी को वैसे ही समझ में आ गया और आपका यह जो चपटर number 4 की बाद हम लोग देख लिते हैं अगला अगला रहने वाला ठीक。 क्या है बहारत में बिद्यालयसीच्छा का वेल living का यह बात करता है कि भारत में इन इस प्रकार से रखी गई जैसे अगर आप देखो भारत में बिद्यालयसीच्छा सब्से पहले क्या अगर आप देखोगे प्राइमरी एजुकेशन है जिसको हम लोग बोलते प्रार्थमिक सिख्छा पहले क्या है प्रार्थमिक सिख्छा जो क्या चलती एक से पांस तक चलती है विद्याला एजुकेशन है दूसरा आप देखोगे तो पूर्व माध्धमिक है क्या बोला जाता है अगले को हम बोलते हैं माधमिक जो होती है यहां चलती है न क्योंज Does चलती है उक्य माध्मिक होती है कि उसको कब से चलती ग्यारा से 12 एरा है क्या हमारी पूरी ऐच्चूल के सभेश्चंहे एक Byz kOR Prof53 कर इसमें जाता है छिसमें बात की गई है सिच्छा की अस्थापना ऐसे की गई दूसरा आद देखोगा हमारी दूसरी क्या तो पूरब माध्धिमुक देखो गद इसमें class 8 छे से 8 तक बच्चे आदें class 6-8 तक के बच्चों में अगर आप देखोगे तो बच्चे आते हैं गर आप दूझे वोगत दोड़ा खिलाना इस प्रकार की और यह पर जो सिच्छ दी जाती बहुत हलकी दी जाती है यहां पर कविताओं के जरीए, कहानी के जरीए, जैसे उनको रटाया जाता है, जैसे पहले टीचर बोलेगा, फिर बच्चे गाएंगे, इस परकार से सिच्छा दी जाती है, खास और से वन से पांच में हम अगर आप देखेंगे, तो बच्चों को हम एक परकार से उनका हम बोलते हैं, पूरम माधमिक सिच्छा, पूरम माधमिक जो सिच्छा होती है, सारी स्कूली विद्याले के सिच्छा हम बात रहे हैं, इस छे से आठ तक की होती, छे से आठ तक की अगर हम सिच्छा की बात रहे हैं, तो इसमें बच्चों को थोड़ा-थोड़ा सा इनको य को हम एक प्रकार से दोहराते हैं और इसमें बच्चा हलका फुल का याद भी करने लग जाता है और यहां पर अगर आप देखने कि बच्चों में इस्मिर्थी लेबल ठीक है इस्मिर्थी बढ़ जाती है यानि उनको याद करने की तरीका जो यानि हर चीज को थोड़ा बहु जो यानि जिसमें आठ और नो खुलास आती है इसमें बच्चा पूरी तरीक से हलका परुपक हो जाता है जिसमें अगर अब बच्चे करेंगे बच्चे की स्मिर्थी बिल्कुल बढ़ जाती है यहां पर बच्चा कठिन से कठिन चीजों को भी याद कर सकता है उसकी याद उच्चे वी तीचर की बात को अगर आप देखेंगे तो बड़ी अच्छे समय लेते हैं दूसरा आप देखेंगे जो उच्ची सिच्छा होती है जिसको हम उच्च मादमिक बुलते हैं ग्यारीव वारीवी की गलास आती है यहां पर बच्च्य जो चिंतन अस्तर पर हो जा ओंतेंगें से चलती है पूरा-माध्मिक कोई जिसको हम बोलते हैं से दस क्लास होती है और उच्छ माध्यमिक यह एंदिशा की बारयुता ही आगर हम college की बात रहें जो बच्चे क्योंकि हम इसकी बात रहें 5.5 की बता रहा हूं जो बच्चे इस्कूल में एडमिशन नहीं करवा पाते हैं उनके लिए अगर आप देखोगे तो ओपन यानि निसुल को और मुक्त अनिवार सिच्छा रखेगे जिसको आगर आप देखोगे एन आ चल मेरे लोग भी जाकर के पढ़ाय कर सकें और खासर से हमारी सरकार सबके लिए सिच्छा को सुनिसित पर आप देखोगे तो प्रात्मिक सिच्छा का भी उद्धिष होता है कम से कम प्रात्मिक सिच्छा है वह बच्चेी इसकी प Kalau सहे तमान तरह के प्रयास कर रहे हैं उस और सब बच्चे के लिए सिट्՝ा को मिले दूसरा जो प्रास्मी जो बिद्यालेस का इसकी गुणवत्यक को भी अच्छा बनाने के लिए सरकार तमाम तरह के प्रियास कर रही है अगर आप देखेंगे अगर दूसरा मुक्त बिद्यालेक। उपन डिस्टेंस में अगर आप देखेंगे दस्वी बारुवी कराई जाती है उपन बोर्ड भी होता आप समने सुना जैसे नाइस बोर्ड है उसमें भी कर सकते हो कि विद्याले सिच्छा दी जा रही है जिसमें दस्वी बारुवी जो लोग पढ़े नहीं है या जिनको करवा सकते हैं और अपनी सिच्छा या जो उन्होंने पढ़ाई बीच में रोग दी है उसे सिच्छा को क्या कर सकते हैं अपना आगे बढ़ा सकते हैं इस प्रकार से अगर आप देखेंगे तो रखी गए इसमें से कोई भी कोश्चन आएगा तो आपको इसी प्रकार से लि कि इसको जाने से पहले प्ले स्कूल distant इसको बĩला जाता पूर अब दिखते निया और बहुते प्ले स्कूल खुल गया है पूरात माध है ठीक देखेगा पूरम माध मिक सिच्छा को क्या बात की अबात कि फेल पूरम माधंच सिख्छा और प्रारमी के सिख्छा द्रभारत में पूर्म माधंच सिख्छा का मतलब 0-6 वहरस ऑल कि ब twenty-eight पूरव सateurs इसंता उसकि देख्वाल बहुत जरूरी है एक परणुण से संबंध होता है जब बच्चा एक से 3 साल का हो जाता ना तो उसकी गद्दिती बढ़ जाती है उसमें स्वतंत्र विकास होता है उसमें बच्चा खेलने भी लग जाता है इस परकार की चीज़े लेकिन जब बच्चा 3 से 6 वरस किमे जाता है तो उसमें बाचीत, पढ़ना, गाना, इस प्रकार के जो कौसल होती में उसमें बहुत ज़्यादा बिक्सित हो जाते हैं यही होती हमारी पूरब मादे, यानि एक से तीन से जब च्छा वर्स के बीच में बच्चा जाता है तो उसमें पूरब मादे, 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 75 में एकी कित बाल विकास उजना शुरूपी जिसमें महिला और बाल विकास मंत्रयल ने बोला था ठीक है इसमें क्या वो लगा कि स्वास देख भाल और पोशक तत्यों को परदान की जाएंगे प्रार्थमिक विद्याले में परवेश की तैयारी के रूप में बच्चों को सं केंद्रों को खोलनाivent सिथा ठीक है। या ओने स्प्राइबेट वाले खोलतें और पूर्माद्मिक सिथा के लिए कि खास तो से माता-पिता का सहय dibuj करने की मदत करना ठीक है पूरं माद्मिक सिथा में मैं बच्चों के स्वास की जागरूकता देना .टीका करने थीकने लेखते बच्चों में और बच्चों विश्वास की जाच को ना इस प्रकार की चीज़ों को यहां पर तयार किया जएगा पूरा माधमिक अगर सिच्छा की बात करेंगे तो इसमें जैसे बालवाडी बालवाडी खोलने का प्रयास किये गा है दूसरा आंगनवाडी और पू कि पूरा माधमिक सिच्छा की क्या क्या विशेश में भारत के आनियंतित थे देखर के अधिकांस हिस्सों में विद्ध्याले सिच्छा का पूरब माधमिक सिच्छा खचन मुख्यता अनियनीत चरण है दिल्ली जैसे कुछ राज्यों में केंसाजी प्रदेश अंध्रदेसों में सेज भारत की तुलना में अधिक संगठित-प्रतीत होते हैं देखो पूरब बच्चे का सारी विकास होगा बच्चे का मानसिक विकास होगा यह भी होगा दूसरा पूरा मादमिक सिच्छा देने से बच्चों में भावनात्मक विकास होगा यानि उसमें फिलिंग जो होती है संचार का है और समाजी कौसल ही वो समाज के साथ जुड़ेगा बच्चों से बात्चित करेगा, बच्चे को गाना है, कविता है, कहानी सुनाना, प्रार्थना करना है, इस प्रकार के जो गुण है, वह बच्चे में जो कोसल होंगे, धिरे-धिरे उनका विकास होगा, यह पूरमादमिक सिच्छा देने से बच्चों में इस प्रकार की, और दूसरा क्या पूरा मादमिक सिच्छा में माता पिता देख भाल करने वालों का भी समर्थन होगा देखो उतने पूरा मादमिक सिच्छा देने से का बच्चों की देख भाल माता पिता जो है वह बहुत अच्छे प्रकार से कर पाएंगे अगर हम बच्चों को पूरा मादमिक सिच्छा दे प्रारंभीक सिच्छा मों कहते हैं इसमें क्या आप सब को पता कि हमारे देश में 6-14 वर्ष की बच्चों के लिए निशुल को और अनिवार सिच्छा दी जा रही है जो प्रारंभीक सिच्छा मतलब यानि 1-5 तक जो सिच्छा उती इसको क्या बोलते भाई मेरे प्रारंभीक सिच्छा आगया घंज कर गया है तो राश्टी सिच्छा निती 1986 मेंusan6 Waala है कि 6-14 वर्ष की बच्चों को सार भॉमिक वि यानि ब्लैक बोड के तहट इनको अगर आप देखोगे तो सभी बच्चों की सिच्छा तक पहुंच इसको करना है दूसरा अगर आप देखोगे प्रारंभी सुरी प्रारंभी सिच्छा में देखोगे इसमें जिला प्रांभी विद्यालाइब पर कारिक्रम चलाए जाएंग पहली कच्छा से आठ्मी कच्छा बगो देखोगे तो उनको ब्रेक में उनको खाना भी मिड़े मिल जो दिया जाता है मध्यांतर भोजन दो पहर में जो खाना मिलता है अगर प्रात्मिक सिच्छा में सर्व सिच्छा वियान का मतलब हुता कि सभी बच्चों को हम क्या दें हैं दूसरा सारभॉमिक सिच्छा के गुढ है ना करना चाहते हैं प्रारंभिक सिच्छा देने से हमारे समाज में जाती है जो धरम है इसमें जो परकार से जाती वाद है उसको क्या कर सकते कम कर सकते हैं भाई शुरू से ही जब बच्चों को पढ़ाय लिखा जाएगा तो उनमें ज्वाजाती वाद छुवा छूत को लेकर कि जो चीज़ें होंगी ठोड़ी कम होंगी ठीक है अगर हम प्रारंभी सिच्छा देंगे तो क्या होगा कि बच्चों की जो विद्याले छोड देते हैं प्रारंभी सिच्छा तक ही नहीं पहुंच पा रहे हैं या बीच में स्कूल ड्रॉप आउड गी जो संक्या उसको कम करने के लिए प्रारंभी सिच्छा अगर दी जाएगी अगर हमारे देश की लोग पढ़े लिखे रहेंगे तब ही तो उनको एक प्रकार से सार बड़ी समस्या हमारे देश काफी गरीब है और खान पीन की समस्या बड़ी लेती है तो मध्यांतर भोजन दे करके हम बच्चों की जो ड्रॉप आउट है जो बच्चे विद्ध्याले ना छोड़े इसके लिए उनको हम मध्यांतर यानि मिड़े मिल दोपहर में जो खाना म ब्यवस्था कह सकते प्राणभी सिच्चह में की गई है लड़की और लड़कियों को सभी को सिच्चह दी जाएगी सब पढ़े सब पढ़े सब योधनाओं को लेकर के हर व्यक्ति को सिछा देना तिनी सभी को पढ़ा जा और सभी लोग आगे वढ़े या प्रावधान Magic के सकते हैं इस प्रकारके अगर आप देखेंगे प्रावधान किये गए है और याद जो प्रावधानाई हैं हमरी राज्य जो प्रावधाने की यह सिच्छा की सब्कार सकते हो कि हम सिच्छा की यह किसका रहें हैं जितने प्राथमिक सिच्छा को बढ़ाने के लिए व्यक्वाद करेंगे Goes to an operation प्रयास किया जाएंगे ठीक है इसको जरूर देखे कि नहीं इस में कहे सक्ता हूं में कोई कोोई कोई कोई सुन G आपके एकजाम में जरूर पूछा जा सकता है कोई कोई आ सकता है इसक्छे से करके जरूर जाना है खास हो से आपका सिच्छा और उच्छ माधमिक सिच्छा उच्छ माधमिक का मतलब होता है यह से आठ आठ ठेंखका आट्स जो आठ यानी नौ सभी को समान सिक्ष्षा जो मिले सभी को बराबर सभी को समान मिले यह नहीं किसी को कम मिल रही किसी को जाते हैं समान सिच्छा समगत सिच्छा के मतलब होता है कि मादमिक और उच्छ मादमिक सिच्छा में अगर आप देखोगे तो समगत सिच्छा दी जारी ताकि सभी को समान सिच्छा दी सके अगला अगर आप देखोगे मादमिक सिच्छा में दिभ्यांगों के लिए उनको भी सिच्छा में क्या करना इंकलूट करना आप आप देखोंगे तो सरकार की कैसारी योजना है ताकि उनको को भी प्रावधन किया गया है दूसरा माधमिक सिच्छा में मदर्से की यानि कैसे से हर धरम के लोग हर जाती की लोग हर वर की लोगों को सिच्छा दी जा इसमें मदर्से बोर्ड की भी सिच्छा देने की बात की जा रही है ताकि जो मुस्लिम समाज की लोग हैं उनको भी सिच्छा एक लब मोडल आवसी विद्याल है यानि इसकोलों की अस्थापना की जाएगी जो बच्चों के एक मोडल अस्थरी विद्याल होंगे उसमें एक ही मोडल चले गई साधार पर ठी फ्रेट टरवारेढ़ा की जो बच्चे उसको पास करेंगे सरकार उसको कम पैसे में इसे विद्याल में सिच्छा देने के काम करती है तो नवदाई विद्याल है और दूसरा हमारा चलता केंदरी विद्याल है यह यानि माध्यमिक सिच्छा को ले करके अगर आप देखेंगे जो केंदर सरकार है ठीक है केंदर सरकार की दरब से दो परकार की स्कूल चलते हैं एक तो था भाई नवोदाई विद्याल है ठीक है जो नवोदाई विद्याल मे नवोधे विद्याले में होता है अगर आप देखे लेखे तो पांच से लेकर के सुरू होते हैं और जो केंदरी विद्याले क्लास एक से लेकर की बारवी तेक चलता है ठीक है ज्यादातर अगर आप देखूँ ऐसी ही रहता और आपका जो चप्र नमबर से बने इसमें खासों से माध्मिक जो रहे करके कौण कौन कौन सी सरकार की योजना को लेकर करके अगर आपको क्या बताणा है यही चीज़े बतानी जो मैं आपको बता Rs. ठीक है इसको त्वाइक और तकनीकी सिच्छा थास तोसे जो ब्यावसाइक सिच्छा होती है किरसी को लेकर कि जी जाए है खास दूसरा मारी उत्पादन बढ़ जाएगा क्या बढ़ जेगा तोसे जो किरसी के छेत्र है इसमें उत्पादन बढ़ जाएगा शित्षाइन को बढ़ा जाता है कि दरी कल्चर में जैसे सिचा ही ढ़ाई है सुधार क किया किया सकता है. दूसरा अगर now को आघकली कल्चर apenas का काफी बहतर हो जा यूतильно luji ? रास निर्माण में, क्योंकि हमारे देश के लोगों को क्या होगा, जादा जादा रोजगार मिलेगा, दूसरा मानो संसाधन, यानि जो human resource है, यानि खास होसे अगर हम लोग ब्योसाइक सिछा देंगे, तो human resource, यानि मानो संसाधन जो है, उसका बड़े अच्छे तरीके से, य क्यों किया जा सका है, खास उसे जो ब्योसाइक सिछा है, ठीक है, दूसरा, समाज में जो हासी वर के लोग है, जैसे समाज में ST है, ST है, दलित है, पिछड़े है, आदिवासी है, अगर इन लोगों को ब्योसाइक सिछा दी जाएगी, या टेकनिकल या तकनिकी सिछा दी जा एको सब्सक्राइब देंगे देंगे किसी खास चीज में अगर उनका ब्यावसाइक उसक्षा की बाते तो स्टार्च आप जए से परकार से इंवस्ट्री में जmental बंच इसे प्रकार से तक्निकी सीच्छम जैसे अगर आप देखोगे तो जैसे आइटी आई है बात करेंगे इस प्रकार्कष्टी की सिच्छा आप देखो दी जारे है तो खास तरह से अगर आप देखें आपके लिए इंपोर्टर बनेगा व्योसाइक सिच्छा की भूमी का और मात क्या है दूसरा आप पहसके व्योसाइक सिच्छा तुम्हार में आइटियाई कोलेज खोले गए हैं दूसरा आप देखोगे तो हमारे यहां पर टक्णिकी सिच्छा को ले करके कई सारे इंसीट्वीट को ले गए हैं व्यापार को ले करके जैसे अगर आप जैसे देखेगे अगर आप देखोगे तो कई सारे कोलेज इंस्टीट खोले गए हैं उसी प्रकार से अगर आप टेखनिकल एजुकेशन भी आप देखोगे दूरत सिच्छा के माध्यम से अगर आप देखो ब्यासाइक शिच्छा जैसे ओपन डिस्टन्स लरिंग है इसके माध्यम से भी अग लोग क्या बहुती विवसाइक सिख्छा देखो ना होता नहीं ठाइन सिखा जाता है उसमें या सारी चीजह सिखा जाती किस परकार से आप पुरा व्यापार करेंगे उसमें जैसे मार्केट सिखा जाता है सिखा जाती है यहाली दूसरा क्या है कि सिच्छ्छ से लाभ क्या होगा इसकी भूमी का क्या है एक कोस्चन घर उसकता हुं तहुआ इसमें सिच्छा को लेकर के जयानी 8.5 जो आपकर है important है और 8.6 जो यह important हो सकता है इसको लेकर के कह सकते हो कि exam में question आ सकता और आपका जो chapter number 8 रहेगा बाकी के जो chapter हैंगे चली हम लोग उसको कर लेते हैं सारे chapter बताऊंगा जितने भी important है कि सिरफ आपको क्या करना है इसको ध्यान से स सुनना है जो जो important है का मैं सारे explain कर दूँगा ठीक है चली अगला देख लेते हैं जो हमारा chapter number 8 के बार हमारे कर रहा है chapter number 9 को देख लेते हैं जो कि यह काफी important chapter number 9 क्या है भारत में उच्य सिच्छा का एक परिचा है निया higher education उच्छी सिच्छा की बात करेंगो खासों से जो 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 प्रकार की सिच्छा में ना आफ सब लोग to जानते ओंपर silence learning में आप सब पताईगा अगर आप देखेगो तो मुक्त और दूरस्त सिच्छा का केंद्री है जिसमें ओपन डिस्टन्स लर्निंग दिया खाल से अगर उच्छ सिच्छा की बात करो तो उसमें ओनलाइन एजुकेशन को भी ले करके बहुत सारे प्रावधान किये गए हैं दूसरा अगर आप देखो और यह ओनलाइन प्रोग्राम चला जारे उच्छ सिच्छा में अगर आप देखोगे साथ ही साथ देखोगे 20 बिद्दल अनुदान आयोग जीसे हम यूजीसी बोलते हैं यूजीसी क्या करता है आज जो उच्छ सिच्छा के जितनी सारी इनिवस्टिया उनको क्या करता है जो यूजीसी है उसको आप सब देखते ही होंगे ठीक है चलिए अब हम लोग इसको सुरू कर लेते हैं देखेंगा उच्छ सिच्छा क्या है भारत में अपचारिक सिच्छा तीन चरणों में अलगा अस्तरों पर दी गई है जिसे हमार देश में तुम समने सुना प्राथम सिच्छा का मतलब बोलते हैं एकसे-पांस तक प्राथमिक सिच्छा होती है माधमिक겠지만 distort आज तोर से जो हमारे 20 महाविद्याले हैं यानि जो कॉलेज हैं उन में सिच्छा दी जाती इसमें ब्यवसाइक और तक्निकी भी सिच्छा अगर आप देखोगे परजन टाइम ही देर है अगर हम उच्छ सिच्छा की बात करें तो उच्छ सिच्छा में आपको डिग्री और क्या करा जाता है उच्छ में क्या होती है या तो आपको डिग्री मिलेग़ी या तो आपको डिपलोमा करता और प्रमान पथ करौन यतना अगर आप सब लोग देखोगे जैसे इगनु है तो इगनु क्या करवाता डिग्री भी करवाता है ठीक है जैसे बीए और एम्मे की डिग्री है डिप्लोमा भी कई करवा जाता है उसी प्रकार से आप डिप्लोमा भी करवा जाता है ओफ्चे लख्ष क्या है यानि वुच्च चिछा की बात करूँ तो इसका है बौधिक अस्तर को बढ़ाना यह जो हमारी देश की लोग हैं उनमें बौधिक बिकास हो तो हमारा जो समाज है हर एक पहलियों पर हर एक चीज पर अच्छी तरह से विचार कर सके, चिंतन कर सके, यह क्या है, उच्छी सिच्छा की लक्स है, इस प्रकार से जैसे हाँ डायग्राम बनाऊना, आप लोग ऐसे डायग्राम बना करके, और बाकी इसके जो पॉइंट है, इसको अलग-अलग पॉइंट बना करके आप इसको लिख भी सकते हैं उच्य सिच्छा के लक्स क्या है मैनि श्रम बाजार के लिए मानों की पूझी करना खास अगर लोग उच्य सिच्छा करेंगे तो उनको बाजार उसमें भी उनको नौकरी मिल जाएगी साथ ही साथ अगर आप देखें हुमर रिसोर्स का भी काफी अच्छा वर्क होगा ठीक है लोगों में योगता का निर्मार करना लोगों में एक प्रकार से फ्यूचर को भविश्क हो यही कि हमारे हैं उसके लक्स है यह आपसे पूच्छा जा सकता अगर आप देखो तमाम तरह की चीज़ें प्धाल की सिफश्छा जाती उत्योस्ते पूपनवीसिक प्रणालि से प्रभावित भार्त में जो हाईर रिजूचर केंदर हें पूरी तरह होगी उसी से आप हमें देख आई यहां पर देते हैं तो देखेगा खास तोर से अगर हमारी सिच्छा कैसे होती हमारी यहां तो बेद बेदांग और खगोल विज्ञान संस्क्रित और पाली और इस प्रकार की भासा और संस्कित भासा में सिच्छा होती थी लेकिन आज देखो हमारी जो हा अपचारिक सिच्छा दी जाती है अगर आप देखोगे तो फुल एडुकेशन जिसको रेगुलर हम बोलते हैं जो बच्चे रेगुलर पढ़ने जाते हैं उनको हम अपचारिक सिच्छा का मतलब क्या होता है कि जब हम सिच्छा को हम चार दिवारी से बाहर फ्री करके पढ़ देखोगे हम देख्यों हम पचारिक आता है इससी अदार पर देखो हम असनातक को भीड़ियां इसको सारी है और भाने या यहीं से क्या हो प्रकार से या जो में अगर आप देखोगे जिसे में रहाता है और यहाँ भी इसमें भी अगर आप देखोगे जिसे MA होता है, MSC होता है, जो Science में करवा जाता है, और उसी प्रकार से एक होता है M.C. तो अगर आप देखेगे इस प्रकार से भी डिग्रियां उसी प्रकार से अगर आप देखो डॉक्टरेट डिग्रियां भी करवा जाते हैं जिसे हम अम्म में बोलते हैं और तीसरा होता है प्रिटोप्रेट या प्यच्डी लोग यह करते हैं तीं ही कै अगर हम लोग बदर टेखोंए उच्छ सिच्छा को चलाने के लिए कौन-गाण से तो पहला जैसे सिच्चा मंत्राले जो हैं जो है उचै को पूरी तरह से क्या करता différentes करता है मानो संसाधन विकासमंतरले जिसे आज खास्त है सिच्छा मंत्राले के नाम से जाना जाता ना पहले जो मानो विकास मंत्राले था इसी में सिच्छा आती थी लेकिन अब इसी का नाम बदल कर किया बनाते है सिच्छा मंत्राले कर दियागा है उसे प्रकार से उच्छी सिच्छा भी भाग किया स्थापन की कि जो आखास तो से अगर आप टेक्निकल जो जितने इंसिट्यूट है जैसे अगर आप देखोगे जैसे कोई आगर आप देखोगे जैसे खास तो से जैसे बीटेक करता है एंटेक करता है उसको कौन करता है तो जो अखिल भारतिय तक्निकी सिच्छन संस्थान इसको करता है उसी प्रकार से जो medical के सारे courses उनको कौन करता है medical council of India higher education में खास होजे से MD, BSI, MD, MD, सारा इसमें करता है ठीक है भारती किर्षी अनुसंधान परिशद है ये भी उच्छी सिच्छा को संचालिद करता है उसी प्रकार से राष्टी अध्यापक सिच्छा परिशद यानि NCTE यान है अध्यापक सिच्छा परिशद जिसे हम लोग क्या बोलते है NCT बोलते है खास होसे जैसे BAD है MAD है DLA-DLA जो होता है ये इसी के अंडर में आता है राष्टी सिच्छा परिशद यानि NCTE के अंदर में आता है उसी प्रकार से जैसे दंत चिक्षा परिशद है ठीक है जैस होता है यह सारी संस्थाओं क्या है जिसके हम बोलते हैं सेंटरल इनवस्टि हैै क्या है इगनू क्या है एक सेंटरल इनवस्टी है ठीक है तो आगर हमारे देश में देखो तो हम उनिस चेंद्रिये बिस्विध्यु के सेंट्रल लर्निंग में उसिरफ एग लेंव privileged राष्ची महात्यु की तने संस्थाने閣 आपके प्रकार से अगर आप देखो भारत में विस्विद्याले कितने यहां पर आगर आप देखो पूरी टेबल यह सारा को ही करते हैं कंट्रोल करते हैं अगर आप देखो है उसी प्रकार से अगर आप देखोगे तो उच्छी सिच्छा में ओडियल को लेकर के खूब पढ़ाई की जा आप सको पता होगे उपन डिस्टन्स लर्निंग हम जिसको बोलते हैं खास उसे इगनु जैसी इनवस्टिय पढ़ाई नहीं कर पा रहे हैं उनके लिए अगर आप देखोगे उसको हम लोग बोलते हैं ठीक है अगर आप देखोगे उसे जैसे और अगर पीक चछक उसे आपको सिर्फ करना एक यहीं होता और सबको पठाई होगे प्लेजिए और सब्हस्क्र का देखोगे को जाती है। इसमें बहुत सारी स्टूदेन्ट पड़ सकते हैं, नीश्चि कोई limit नहीं है। बहुत सारी स्टूडेंट का दूसरा किसमें इस पढ़ाई को आप किसी भी समय कर सकते हैं ठीक है आप इसको आसानी से घर पर रहकर कि भी आप क्या कर सकते हैं इसकी पढ़ाई कर सकते हैं अगर आप भारत में सबसे पहले अगर आप देखोगे तो भारत में अंधर पर्देश में मुक्त बिस्विद्याला की अस्थापने की जिसे हम इगुनु की नाम से जानते हैं वर्तमान में एक केंद्री और चौदा राज मुक्त बिस्विद्याला हैं अभी तो सेंटरल इन्वरस्टी ओपन की सि में देखोगे तो चौदा राज मुक्त बिस्विद्याला की अभी तक अस्थापना की गई है ठीक है खास से सभी लोग किसमें काम कर रहें उपन डिस्टेंस लर्निंग में उसी प्रकास से अगर आप देखो उच्छ सिच्छ में तो आज कल तो ओनलाइन नहीं करवाई जा प्रकार के अगर आप देखेंगे तो हमारे देश में इसी प्रकार के क्या की गए हैं प्राउधान की हैं और उच्छ सिच्छ को पढ़ाने के लिए अगर आप देखेंगे यूजी सी की अस्थापने की जिसे हम बिस्विद्दल है अनुदान आयोग के थे यूजी सी के बारे में मैंने पहले चप्टर में पढ़ाय था तो वहीं से आप इसको आराम से लिख सकते हैं अगर आप से पूचेगा यूजी सी पहले है इब ओड़ है उची सिच्छा के लिए तो अगर आप देखेंगे नौहुआ चेप्टर इसी के साथ क्या हो गया ही हमारा समाप्थ हो गया है चलीए अब हम लोग अपना नेक्स चेप्टर देख लेते हैं जो हमारा अगला चेप्टर है अगला अगला जो हमारा देखीगा, chapter नबर 10 का है महाविध्यालई और एंवस्टी की सिच्छा क्या है, क्या है, इसके प्रकर्ति क्या, इसके प्रकार क्या है, अगर मैं पता हूँ जो हमारी इन्वस्टी होती ना जो इन्वस्टी होती एक होती और एक इन्वस्टी में बहुत सारे कोलेज होते हैं क्या होते होता नहीं जिसे अगर आप देखो दिल्ली इन्वस्टी है तो डियू है लेकिन डियू के बहुत सारे कोलेज उसी प्रकार से यहां पर असनातक सिछा और और असनातों कर सिच्छा डिग्री परदान की जाते हैं। यानि यहां पर सोध किया जाता है यहां पर बिस विद्धेल होता है या जहां पर hayat सेंट्रal university दूसरा राजी बिस्विद्यले और तीसरा निजी यहनी प्राइवेत बिस्विद्यले होते हैं जिसको हम बोलते हैं कि center UNVASTI, state आर private investिया होते हैं कैंद्रिए बिस्विद्यले क्या ह trabalho केंद्रिली यहनी जो खास घ्वांध राजिव गांधी राश्चिक अगर आपकार से और अंत्र फेच हैं। अगर यानि स्टेट इन्वस्टी खोलता उसको बोला जाता है अगर आप देखें लगभग हमारे देश में चार सो से ज्यादा राज बिस्विद्धल है ठीक है अगर मैं कुछ इस्टेट इन्वस्टी नाम बता दे जैसे हरियान में देखोगे तो वहां पर बहुत सारी जैस अगर आप देखोगे जिनका खुब सारा परचार होता ना तुम सबने देखाऊगा ना इनका है एक कुछ विद्धल है होते हैं ठीक है अगला देख लेते नेक्स्ट हमारा जो रहेगा भारत में महाविद्धल है क्या है भाई देखो महाविद्धल है को मतलब होता कोलेज जो हमारे कोलेज जो होते हैं ठीक है जिसमें आस्तना तक या कह सकते हो कि बीए और अमे जो पढ पोलेज किसी इनवर्स्टीं से 100 कैसी किसी एक सकते हैं इसको महावीद्याला het ठीक है विस विद्याल्य इन्वस्टी होते हैं अगर आप देखोगे इन्वस्टी के जो रियल वही जुड़े होते हैं लेकिन उनमें भी संख्याची खासी होती है और जो जो कोलेज होते हैं अगर आप देखोगे और जो हमारे कोलेज होते हैं और जो हमारे कोलेज होते हैं उनको कौन रेगुलेट करता है UGC करता है यानि विस्विद्यर अनुदान आयोग जो UGC होता है यह इनको control करता है यह इनको regulate करने का काम करता है ठीक है इस बात को ध्यान में रखेगा इससे आपसे पूचा जा सकता है और खास उसे हमारे जो प्रबंधन कान करता है तो खास और आप देखूगे तो हमारी केंदर सरकार होती है जो केंदर सरकार होती है इन्हीं को क्या करती है इसके लिए प्राइबेट संस्थान होते हैं जो उवस्टी को क्या करते कंट्रोल करते हैं या उनको चलाने का काम करते हैं ठीक है तो आप से इसमें से कुछ ना कुछ पूछा जा सकता है इसको अच्छे से करके जरूर जाना इसमें से कोई कोई कोशन आपको एक्जाम में देखने को कि ठाक बना रहता है अगर आगर मैं कोलेजियों की बात करूं और जो इन्वस्टी हैं वहां पर सामाजी खो सांस्कृति खो नयति खो आर्थी खो अध्यात्मे को सभी प्रकार किया होती है सिख्छाइं यहां पर दी जाती हैं यहां पर तमाम तरह के फंक्शन होते तमाम तर सब्सक्राइब करें तो काफी इंपॉर्टन है इसको जरूर करके जाना इससे खास तो से आपको एक कोश्चन में जरूर देखने को मिल सकता है क्या है चप्र डाबर 11 क्या है तक्कनीकी और व्यवसाइक सिच्छा ट्यूठ जो तक्कनी ओनिक प्रवंस शिच्छा की क्या है टेक्कनीकल एगयोटीऊ से भारत में आज नहीं अगर आप देखेंगे तो आपका जो आट यह उसमें भी आमनों इने टक्निकी सिच्छ और बेवसाइक सिच्छा के बारे में ही बता रखा है अगर आप जाकर देखेंगे तो आपको देखने को मिलेगा ठीक है चले हम लोग इसको देख लेते हैं है तक्निकी सिच्छा का महत क्या है इसको तो मैंने उसमें बताया था ठीक अगर आप देखेंगे तो मिलेगा उसमें आपको ठीक तक्निकी सिच्छा की प्रकिर्टी क्या है भारत में तक्निकी सिच्छा क्या है देखेगा खास उसे इंजिनेरिंग इंजिनेरिंग में जो डिग of computer application ठीक है M.C.A. जो करवा जाता ना है M.C.A. जो करवा है Master of computer application यह भी टेक्निकल education है तक्निकी सिच्छा है उसे प्रकार से Bachelor of Business Administration MBA यह भी खास होसे अगर आप तक्निकी सिच्छ में ऐता है थीक है उसे प्रकार से vegetation मेंडि़ सब्सक्राइब करवाते हैं care अगर आप किसमें आता है अगर आप देखे हमारे दिश में तक्निकी सिच्छ में आता है इंजिनिरिंग कोलेज हैं जो डिग्री डिप्लोमा देते हैं इंजिनिरिंग में मास्टर डिग्रियां ठीक है बैसलर अप्प्टियूटर अप्लिकेशन और मास्टर अप्प्टियूटर अप्लिकाशन यbnल मुए ओसुआ के इन कीश्छ करखा और अगर आप देखेंगا उसी प्रकार से और अध्योगी अनुसंधान परिशात के नाम से बना है 1945 में देश में उच्छ सिच्छा की विकास के लिए सुझाओ है तुर्ण सरकार ने समीति की नुप्ति की थी ठीक है यह आगर आप देखो भारत में टेक्निकल एजुकेशन के लिए अखिल भारती तक्निकी सिच्छा परिश्यद अखिया भारत में टेक्निकल एजुकेशन के लिए अखिल भारती सिच्छा परिश्यद इसकी क्या की गई अस्थापना की जो और देने की बात की थी उसी प्रकार से अगर आप देखो घुए तो डक्टर लच्मन स्वामी मुदालियर जो आयोग है इसकी अध् सिच्छायोग था तो उसने भी बोला था कि भाई भारत में टेक्निकल जो एजुकेशन है उस पर हमें क्या करना चाहिए बल देनी की बात की गई थी ठीक है उसी प्रकार से आगर हमारी जो राष्टी सिच्छा नेती अगर आप देखोगे तो इन्होंने बोला थाट भाई हमें टेक्निकल इजुकेशन पर ध्यान देना है खासते धिस्चा है और तक्निकी सिच्छा पर ज्यादा ज्यादा बल दिया जाए ठीक है उसी प्रकार से अगर आप देखोगे था साइंस की सिच्छा को बढ़ाव देन मानेज्रमट के सिछा करें। जैसे खास हैं आइएएम मनेजमेंट के प्रोग्राम है आइसे प्रबंधन सिछा मेनेजमेंट की कारिकına में 없다 इसको भी शु statistics में युदा हो सारे को लेकर trip में आप सब को इसको लेकर के खास उसे आई आई यम भी अमरे देश में पुल हैं जो खास उसे जिसमें दी जारी है उसे प्रकास से टेक्निकल एजुकेशन ने तक्निकी सिच्छा और प्रभणन सिच्छा के संस्थान कॉंप रहें देखो अगर आप देखो हमारी जो केंदर सरकार है जो र मानेजमेंट के लिए अगर आप देखो हमारे देश में देखोगे तो जैसे अहमदाबाद में कोलकाता में लखनाit में इंदौर में उदाइपुर में रायपुर में रहोतक में इसे प्रकार से आई रूण की और वानसी यह पर आई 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 इटी की अस्तरप्ना की गए उसी प्रकास से अगर आप देखोगे भारतिय विज्यान शिच्छा नुसंधान खासते अगर आप देखों सिचे इसको ले करके तो इसको medical college जिसको हम बोलते है medical college तो हमर इसमें बहुत सारे हैं ठीक है अगर आप देखोगे सूचना को लेकर के IIT को लेकर के काउन काउन से संस्थान अगर आप देखोगे जैसे भारतिय सूचना परदुगी संस्थान इलाहबाद है अटल विहारी बाजपई भारतिय सूचना परदों की ग्वालियर में जो अस्थापित गया है यह IIT को लेकर की जो बनाई गही है अगर आप देखोगे उसी प्रकार से अन्य संस्थान देखोगे जैसे खास उसे अलग-अलग राज्जियों में गलता है इस सरा अगर आप देखोगे तो टेकनीकल एजूकिस्था के यस्ता क्या है जैसे बीटक है वी करवाई जती होती ना बी टेक करवाई जती उसी प्रकार से अगर आप देखोगे पर आस्तनाथाथख पर आपको सब्सक्राइब करते हैं इस प्रकार के भी अगर आप देखेगे तो हमारे इसमें टेक्निकल एजुकेशन और सिच्छा के सारे क्या है डिग्रियां करवाई जा रही है हर लेबल पर है यहनि दसवी बार्युँव रहे हैं और खास्त उसे प्सक्राइब तक जाती है जितने भी आगर आप देखोगे हमारे देश में व्यवसाइक सिच्छा और टेक्निकल एजुकेशन दी जरी तक्निकी सिच्छा ठीक है काफी इंपोर्टेंट है इससे भी कोश् है आगर देखोगे अलो पारिटी तो लेकर पर तो नियुक्राइब एदैर स्शाइब करेंशम करनफोए ब Teacher आदा कि हो दोब करके इन पर shred about sun इसको बोलते हैं जो हमारे देश में होती है ठीक है उसी प्रकार से बैचलर ओफ मेडिसन और बैचलर ओफ सर्जरी एक तरह करना अर्थात अधिकतर मेडिकल कोलेज प्रार्थमिक और मादमिक देखभाल करने वाले अस्पतालों से ही जुड़े होते हैं ठीक है यह मेडिकल कोलेज वाला काफी इंपॉर्टन आपके एकजाम में आ सकता है पुछली बार इसको पूच्छा गया था क्या पता इस बार भी आसकता कानुनी सिच्छा की बाड़ा माथ तो अगर आप देखो आप देखो गे तो इसमें अगर आप देखोगे लल्बी लल्म ठीक अगर आप देखोगे कि हमारी जो कानूनी सिच्छा होती जिसके हम कानूनी सिच्छा जो होती है उसको कंट्रोल काउन करता है बार काउंसल करता है है इसमें से अगर आपente कि बास आप काफी ये है अगर आपक देखें इसमें जो को आपका दिया गया है इसमें अगर आप देखेंगा है मुक्तियुम दूरस्त अधिगम यूम ओलाइन सिच्छा आप सबसके पता आज के टाइम में कितनी सारी ओलाइन एजुकेशन दी जारी ऑलाइन उल्लाइन तो आपको लिए सबसे ज्यादा आसान होगा तो जैसे हैं आ कि तुरू जब सिच्छा दी जाती है उसको क्या बोला जाता अगर आप देखेंगे भारत में ओनलाइन एजुकेशन तो खूप सारा बढ़ रहा देखते नहीं अब वह ऐसे भी अगर आप देखो जो हमारी नियो एजुकेशन पोलसी उसमें बोला गए जैसे घूम पर क्लासे होती है गूगल मीट पर क्लासे होती है ऐसारा क्या और ऑन दूरत जैसा यह उसी प्रकार से अगर आप राष्टी टेन अोपन उन्वर्स्टी है जैसे अगर आप देखोगे बहुत लिख्षिसन में तो कुछ करें उसे प्रकार से बहुत सारी इन्वेस्टियां जैसे इन्वेस्टियां मुक्त और दूरत सिच्छा का मतलब होता है कि आप डेली क्लास नहीं करते हैं और आप सिर्फ संडे सटर्डे पढ़ रहे हैं आपको कुछ पाठकरम यानि आपको किताब किताबों को पढ़ते हैं साल भर उसके बाद उनका एक्जाम ले लिया जाता है और उसको उनका रिजल्ट दे जाता है इस प्रकार से इसमें क्या होती पढ़ाई की जाती है इसमें अगर आप देखेंगे तो इसमें ना तो समय सीमा की कोई दिक्कत है इसमें आपकी कितनी इसको कोई बात नहीं और इसमें कितने भी स्टूडेंट का क्या एडमिसन करवा जा सकता है जिसको हम क्या बोलते हैं मुपतावीम दूर्द सिख्षा जिसको बोलता ओडियाल जाता है ठीक है ओपन डिस्टेंस लर्निंग जिसको बोला जाता है और इसमें कुछ तो यह स्रुप युगनुं ही नहीं बहुत सारी ओपन इनिवस्टीं है जो खास्त वसी दूरस सिक्षा में क्या कर रहे है काम करें ऐसे लोगों को तो लोग यह वोग आपके पड़ाई नहीं कर पारें खास और से रेगुलर कॉलेज नहीं कर पाते हैं या कोई उनकी नौकरी यह कोई रोजडार है कुछ काम कर रहें जो पढ़ाई पर उनको मुक्तियों दूरा सिच्छा के जरी अगर आप देखेंगे उसे उनलाइन का तो मैंने बता दिया उनलाइन को लेकर आपके एक्जाम में कोस्टेन आ सकता है उनलाइन वाला तो आपके लिए मुझे लगता बहुत आसान हो जागा इसको तो आप आसानी से लिख पर आपको उनलाइन सिच्छा दी जाती है ठीक है उसी प्रकार से बहुत सारी इन्युवस्टियों ने अपनी बना ली है वहां पर उनलाइन बुके आ जाती है उससे भी ओनलाइन एजुकेशन दी जारी ना यह सारी क्या है कंप्यूटर यानि टेक्लोजी का प्रयोग करके कितनी सारी ओनलाइन दी जारी है और देखोगे तो चल रहा तो और देखें को लुटेशन का प्रभाव और अखास उसे जब से हमारे देश में रहाएक और को न के बास से अगर आप देखोगे तो ओनलाइन एजगेशन का नहीं वह आ ऐख ईएट्विकेशन और महत भी बहुत जब ज्यादा है इसमें पैसे की बती है है इसमें हर चीज बसता था समय हैं हुआ बसुत है कि यह अने जाने का खरूंता है सरकार का भी हर्चा वस्ता है ठीक है और हमाय को בא कम कर सकते हैं जैसे मलों अपना समय निकाल करके बीडियो को देख चीजों कर सकते यहीं तो क्या लाब है ना यहीं धो खह हो रहां कि सिधढrice क्या जो से इसे लिए कई बार क्लास पूल कोलेज आने जाने की जरूरत भी नहीं पड़ती है एक है उनलाइन सिच्छा दी जा रही है तो खास उसे जो बारवा चप्टर इससे अगर कोई को आ गया बीस नंबर में आ गया तो अच्छे से हेडिंग बना बना करके आप इसको लिख देना क्योंकि हमारे लिए इंपोर्टेंट हो सकता है मुक्तियों दूरत सिच्छा और दूसरा जो ओनलाइन सिच्छा है इसको ले करके कोस्चन एकजाम में पूछे जा सकते हैं कर देना आराम से ठीक है चलिए हम लोग अगला चप् अगर आप देखोगे खास तो से देखो बैस्वी करना हो गया ना अब देखो भारत के लोग कितने सारे अमेरिका में जाकर कोई पढ़ रहा है कोई अगर देखो जापान में पढ़ते हैं बहुत सारे लोग मैडिकल को ले करके देखो उहां गए थे ना जब उसका यूद चल रहा था चीज रहे जाओ और युक्रियन यूज बहुत सारे बच्छे में जाकर करके ऐसे जाकरके मेडिकल के पढ़ाई कर रहे हैं वैसे अगर आप आप भू प्रकास से तो बहुत सारे देखों पढ़ने आता है देखते नहीं कितने सारे बच्चे जो हैं पढ़ने आ रहे ना यहीं तो हुआ ही वैस्वीकरण उस खास हो से किसका वैस्वीकरण सिच्छा का वैस्वीकरण हो रहा है ना अबचिं नियुकरण से बड़रे प्रफ्यकरण से लोग हैं का अफरीकी देशों से लोग जो है भारत में ज़्यादा पढ़ने आते हैं कि कई सारे देशों में महँगाई यानि भारत में अगर आप सिच्छा की बत रो एंट 2 सिच्छा है वह अमेरिका से ओस्टेलिया से अ कोरτι यहां थोड़ी सस्थी पढ़ती है इसलिए अगर आप देखें को जो आफिरिका के के देश आफ्रीका देश्यों के जो बच्चे वाजादातर ध्रने आते हैं बैश्विकन कि य यह ऐख से तब लेकिस क्यों होता है कि एक प्रकार से एक देश दूसरे दैश में किसी बाधा करता है व्यापार करता है bin बैसवीकरन बोलते हैं आर्थिक वैस्वीकरन तो ही होता ना जैसे आगर आप देखो बहुत सारा हमाँ प्रोड़क्ट जो होता है जो चीजे भारत में अकरीबित रहें भारत का जो समाने किसी और देश में बिक रहा है यही तो बैसवीकरन है ग्लोराइजेसें हम जिसको बो प्राइवेट कोलेज कितने सारी प्राइवेट इन्वेस्टे हो गई और भारत में तो सिच्छा का निजीगां तो सबसे ज़्यादा हुआ है देखो कितने सारे प्राइवेट स्कूल खुल गया जो मनमानी करते हैं मनमानी फीस बढ़ा लेते हैं उसी प्रकार से प्राइवेट कोलेज ही बहुत सारे हैं कितनी कितनी फीस लेते हैं उसी प्रकार से पहला क्या प्राइवेट स्कूल भी क्या हो गया है प्राइवेट हो गय प्राइवेट हो गईैं है और निजी सिच्छा उसका बढ़ाव मिल रहा हैं और निजी रंखया से देखो कितने सारी दिन रात खोले चले जा रहे हैं और लगा तार बढ़ाव तरहां सरकारी सच्छा है वह सिकूर्थी जा रही है यह कम होती जा रही है लगाँ सिछ्छा उसका तो भाई बहुत विष्टार होता चला रहाय है अब सच्छा का निजीकन क्या है कि हर हर धायँ जी कறिया क्ल infinit서ography देखो कितने सारे प्राइवेट आपने सहर में देखो आप सब्सक्राइब परदें तुमको पता चलेगा सरकारी में 30% लोग पढ़ते हैं वह प्राइबेट में पढ़ते हैं यह 10% निखलेगा परदें तो क्या भाई यही सब निजी करण है उसी प्रकास से अगर आप देखो हमारी सरकार भी है पूरी तरफ कर दे रही है ठीक है ताकि बड़ी-बड़ी जो उद्धोक पति हैं जो पूंजी पति उनको पैसा मिल सके और वह लोग भी अगर आप देखोगे तो बहुत सरी प्राइवेट जो हो रहा क्या वह सिरफ पैसा कमाना चाहते हैं बच्चों उनको यह नहीं कि लोगों को पढ़ाना है लिखाना उससे कोई मतलम है वह तो सिरफ पैसे कमाने के उद्धेश से सारा काम कर रहे है तो आगर आप देखो हमारे देश में जैसे जैसे सिच्छा का निजी करन होता जा रहा है वैसे वैसे जो सिच्छा महंगी होती चलिए आज अगर देखो कितनी महंगी फीस होती चलिए आज अगर आप देखो गरीब आदमी के लिए पढ़ना बड़ा मुश्किल हो गया है ना देखें गरीब आदमी अपने बच्चों को नहीं पढ़ा परे ना क्यों नहीं पढ़ा है क्योंकि आज हमारी जो एजुकेसन जो सिच्छा जगत सिच्छा है वह पूरी तरह से निजी होती चली प्राइवेट होती चली जारी ना और उसमें फीस मनमाने ढंक से वसूली जाती है प्राइवेट इसकूल में किसी जाओ हर साल और पहले लोग आज के 20 साल पहले पढ़ाना प्राइवेट में ठीक था पढ़ा सकते से लेकिन आने वले समय में इतना ज्यादा फीस होगा गरीब आदमी अपने बच्चक प्राइवेट पढ़ा नहीं सकता इतनी ज्यादा फीस और यह क्यों हो रहा क्यू कि आज हमारे देस मे सारा के सारा नुकसान नुक्सान गहाँ चिंताय भी है यो है जैसे जैसे पुर्विता से चली जा रही है गरीब में सीच्छी आप आपसे जरूर पूछा जा सकता है ठीक है चलिए अगला देखा चप्टर नंबर क्या है चप्टर नंबर 14 चप्टर नंबर 14 क्या है गुणवत्ता सुनिष्चैन और प्रबंधन खास तो से यह बात की जरी कि आज की जो हमारी सिच्छा है उसको गुणवत्ता पूर्ण कैसे बना चाहिए ठीक है जटे के छेत्र में गुणवत्ता कैसी कालिती जा सके खास तरकारी स्कूल क्यों करें जो सरकारी से पढ़ाई वो ठत्वां क्या होड़ी फृथो चली में लोग बढ़ते क्यों चले जा रहे रहे बच्चे के दाख ले हैं क्यों वहां पर जो सिट्चा की गुणवत्ता थूड़ी अच्छी है इसलिए लोग में भाग रहे हैं तो अगर आप देखेंगे तो सिट्चा की गुणवत्ता है कहां पर अच्छी है प्राइवेट में अच्छी वहाई प्राइवेट जो स्कूल है निजी स्कूल जिसको हम बोलते हैं उनमें अच्छी है तो सिच्छा का प्रबंधन जो सरकार है हमें सिच्छा का प्रबंधन अच्छा करना चाहिए जो हमारे टीचर उनकी सही से भरती की राटने है तो हमें उसमें प्रकार से बच्यों से बच्चों को आननद आये खुशय मिले उसमें गीज संगीत को या खेल के गुनवत्ता पूर्ण हो सकती है च hypnot है अगर तीकर को हालत हैं धीछरम ऑने करने हैं अगर सरकार सुरकार स्कूल में अधिर्या भाग है और लोग जो है बड़ी संखे तो प्राइवेट की और भाग रहें mean क्यों भाग रहें इसलिए तो कोई व्यक्ति है अपने बच्चों को प्राइवेट में भेज रहाना गुनता के संखेचत के हैं यानि सिप्षा ऐसी इसके संक्यत क्या होंगे वह इसका संक्यत ही होगा कि हमारा जो बच्चा होगा उसकी कामियाभी जादा रहेगी या उसको सोचने समय उसके माक्स जादाएंगे या स्कूल में जो टीचर होगा और सही से पढ़ा रहा होगा तो एक परकार से हमारे देश में माहौल भी तो बन गया क सिर्फ्सकूल में पढ़ाई नहीं थी और सिच्छा की गुण वत्ता को बढ़ाने के लिए तमाश में प्रयास करती है लेकिन अगर मैं बात करूं तो उसमें क्वैंशी प्रकार की अगर देखो चलता उनको नहीं मिल पार हुआ गुण बढ़े है बढ़ीनी पार हुआ सिच्छा को कैसे मनेज किया जाए ताकि उसको बढ़ाए जा सके विध्याले सिच्छा को बहतर बना लेंगे तो हमारे लिए सबसे बहतर रहेगा नहीं कि जो सिच्छा उसमें नेत्रुत है दर्शन है प्रवंदन 100 करमी है केन्दृता है इनके बहतर रहेंगे ताब ही तम अगर विज्वद्धत रशा सिच्छा को गुणवत्त्तर बनाना दो के संकेत घर बात करेंगे घरели खाजय जिसके ऐसे अगर शिच्छार पता कि अृट की प्रभाव सिल्टा को भी दिखा एगा एस शिच्छा के उप्तंत्र में भी सुधार करेगा जर बर्भाव संकेता की है लिए Carlos बना जाए इसे तो पता चलेगा कि भाई सिच्छा की गुर्वत्ता है कि सही नहीं है टीचर सहीस पड़ा नहीं ठीक है आगत संकेकत क्या है इस सिच्छा पढ़नाली में अगर आप देखोगे तो हमारा जो तंत्र है जो मैनेजमेंट है इसको भी ठीक करना चाहिए ठीक है य उनका जो खास उसे एक अगर बहतर हो रहा है इसलित पचलेगा कि हमारी जो सिच्छा है वह बहुत बहतर है यह उनको मैत के सवाल गनित के सवाल अंग्रेजी या इंग्लिश जो है उनको अच्छे से बोलनी आ रही है उनको इनको समझ में आ रही है यह है तो psychiatक किसी संकेत पुड़ मानी जाएगी साथी साथ अगर उनको स्वास्त सारीरिक पर्याण और सांती आर्धी प्रकार की उनको सिच्छाएं देनी चाहिए ठीक है अगर विद्यार्थियों को अगर हम लोग अगर बच्चे को गणित अंग्रेजी विज्ञान समाजी विज्ञान अगर याते हैं तो भाई हमारी सिच्छा पते है या उसका जो रिजल्ट है या जिसका रिपोर्ट कार्ड है उसमें भी हमको दिखाए देगा भाई गुनवत्ता पुन सिच्छा करने के लिए हमें अध् गुनवत्ता पुन बना सकते है तो अब सिच्छा को कभी भी गुनवत्ता पुन नहीं बना पाएंगे हमें चैने फिक्री प्रनाली को माना जाता है यह सबसे बहतर हो है ठीक है क्या बता है मैंने प्राइस को सबसे ज़ प्रणाली के आधार पर हम सिच्छा की गुणवत्ता को चेक करें तो इसमें बड़ा बदलाव है उसे पहले तो यही होता ना भाई फेल है पास है इसे आधार पे निकाल देते थे उसमें कोई गुणवत्ता में परिवातन नहीं होता था और इसमें बच्चों का मलो बल भी गिरता था अगर आप देखेंगे तो चप्टर नमबर 14 भी हमारे इसी के साथ हो गया है अगला देख लेते हैं जो हमारा नेक्स चप्टर रहने वाला है ठीक है दो चप्टर और बच्चे हुए 15 और 16 अगला देखिए संस्थागत उत्तरदाइत और स्वयत्ता क्या है यह खास्तों से सिच्छा को लेकर के अगर आप देखेंगे जो हमारी संस्थाएं हैं खास्तों से हमारी केंदर सरकार है राज्य सरकार है और जो हमारा UGC है और जो हमारे स्टेट बोर्ड होते हैं स्कूल के जो बोर्ड होते हैं इन संस्थाओं की सबसे बड़ी जिम्मेदारी है कि हमारे देश में जो सिच्छा है उसको बहतर बनाएं जिसे बार काउंसल है ठीक है मेडिकल सिच्छा वाले है इसी प्रकार से की का इनका उट्तर ली धार यहीं बनता है कि हमारे देश में जो सिच्छा ₹C को जिम्मेदार बनाएंगे तभी तो हमारे देश में जो सिच्छा है या उसकी क्वाल्टी है बहतर हो सकती है ना नहीं तो हमारे देश में सिच्छा की जो क्वाल्टी है वह कभी भाई मेरे बहतर नहीं हो पाएगी जैसे हम लोग सोत रहें कि हम सिच्छा की क्वाल्टी को ज इनको हमें उत्तरदाई बनाना है इनसे सवाल पूछे जाया कि भाई ऐसा संगठन में सुधार क्यों नहीं हो रहा है इनका उत्तरदाईत है निखास उसे राजनेतिक उत्तरदाईत फिक्स होना चाहिए सिछा में बदलावाए जब नेता ओट मांगने आते हैं उनसे पूछन पूरत है ठीक है क्या है राजनेतिक उत्तरदाई तो भी अच्छा गरो नेताओं से सवाल पूछे जब और मांगने अए उनका भी उत्तरदाईत है ना कि वहीं हमारे देश में जो पड़ाए बहतर होनी चाहिए ना मेताओं का भी यह क्या बंता है उत्तरदाईत बंता यह जो राजनितिक दल हैं, जो मंत्री वंत्री हैं, मुख्य मंत्री हैं, परधान मंत्री, दुनिया भर के जो मंत्री हैं, इनसे भी सवाल पूछे जाने चाहिए, इनकी भी जिम्मेदारी है, कि हमारी देश में जो teaching institute है, सेच्छडिक संस्थान है, उनको बहतर होने चाहिए, ठी त्सें, चाहिए, उसे प्रछा से व्योटी संस्थान को प्यात राजन भी जो कि भी जिम्मे दारी हैं, तो आँ जो आमजन्ता हैं उसकी भी जिम्मेदारी है, कि वह अपनी बच्चों पढ़ाय, इसमधिया ब्रज kinda यह मदद करे, इंगा यह लोथी ना आम जनता के भी तो उत्तरदायुती है भाई आसा है तो हमारे जो विद्यार्थे इनका भी उत्तरदायुत है माता पिता का उत्तरदायुत है कि वो अपने बच्चों को पढ़ाए यह तो नेतिकता का उत्तरदायुत है आज हमारे देश में जो पैरेंट है इनका भी सबसे ब संस्थाओं के लेखेर के उनका क्या उत्तरदाई तो बनता है उत्तरदाई तो बनता है उसके गुणोत्ता कोmi बना जाए ठीक है ठीक है शिच्छों को भी आजादी मिलने चाहिए शिच्छों को भी सोतन छोड़ना चाहिए ताकि वह बच्चों को बहतर तरीकी से क्या कर सकें पढ़ा सकें या उनमें एक प्रकार की प्रतिव्या का कर सकें विध्यार्थियों के भी एक प्रकार की एक प्रकार से उत्तरदा चलिए आब हम लोग क्या कर लेते हैं अगला चप्ट देख लेते हैं जो हमारा नेक् lesa रहने वाला है ठीग है नेक्स्ट चप्टर हमारा झच्प्टर खार्ज रहाएगा छिंच नंबर 16 सोलवा सोलवा चप्टर बताएगा खांज तो कि आज हमारे डेश में सिच्छ में यानि सूचना संचार अगर आप देखो आज हमारे देश में देखोगे जो की तरीग से ऑगर ओन लाइन होगी आज सब्से जादा सिच्छ में किसका यूज किया जेरत कम्प्रियोप की जाता ना आप सफ अगर आप देखोगे आज जो blackboard कम हो रहा है देरे देरे आप देखो प्रोजेक्टर पर बच्चों को पढ़ाया जा रहा है या अगर आप देखोगे उनको computer पर पढ़ाया जा रहा है या उनकी classes उनलाइन करवाजरे यही तो सिच्छा में ITC का प्रेयोग खूब जाता हो रह अगर आप देखोगे एजुकेशन में कितना सारा प्रेयोग की जारा है इंटरनेट का प्रेयोग हो रहा है दूसे प्रकार से बिद्यायला की इसमें एंटर्णेट के विंटर्णेट कर पहुद रहा होता है। तो अगर आप देखेंगे तो पूरी तरीकी से आप क्या है कि आज जो विद्याले सिच्छा हो आज है हमारे स्कूल कोलेज हो वहां पर अगर आप देखेंगे तो टेक्निकल एजुकेशन की क्या है सबसे ज़्यादा दी जारी है आज इंटरनेट का जो प्रयोग है आप देखोंगे स्कूल कोलेजियों में खूब प्रयोग किया जा रहा है एजुकेशन देने के लिए अधितनी ओनलाइन एजुकेशन कितनी करवाई जा रही है वैसे भी अगर आप देखोंगे जो हमारी नियू एजुकेशन पोलिसी है उसमें बताया गया है कि 40% जो स्लेबस है उसको ओनलाइन कर दिया गया क्या कर दिया है भाई मेरे जो 40% स्लेबस होगा वहां ओनलाइन पढ़ा जाएगा इगनु जैसी इनवस्टिय तो बहुत सार नियूदी है उसका कह सकते हो कि खास उसे देखेगे तो सिक्षा में खोब सादा प्रियोग किया जा रहा है ठीक है तो 16 चप्टर में यही चीज़ें आपसे एकजाम में क्या हो सकती है पूछी जा सकते है ठीक है इसको भी आपको क्या करना अच्छे से पढ़के जाना अच प्रियास किया है ठीक है आपको कोई कोश्चन होगा तो आप मेरे से जरूर पूछ सकते हैं मने सारे चेप्टर सिरफ समझाने का प्रियास क्या मुझे लगता जितना मैंने पढ़ा रखना अगर आप लोग इसको अच्छे से समझ गए और अच्छे से अगर आपने नंबर का दो-दो कोश्चन लिखना पड़ेगा तो एक के लिए दो पेज यानि जो पेज मैं बोलता है जैसे मैंने बड़ा बीस नंबर के लिए चार पेज चार पेज का मतलब जैसे आपने एक पन्ना लिया ना तो आगे और पीछे आगे एक पीछे तो इस हिसाब से गिन करके जरूर बता देना बाकी वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद थाइंक्यू सो मच जैहिंद